हाँ, सबसे पहले आप सभी को तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। Happy seventy third Republic Day, ठीक है। और आज जो अपन ये जो वीडियो है आज का, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो को, इस वीडियो बनाने में मैंने जो मेहनत की है वो आज तक ही सबसे ज़्यादा मेहनत है, क्योंकि सारे क्वेश्चन लाइन टू लाइन, जहाँ से भी लाइन रीड करी अगर क्वेश्चन बना तो लिख दिया, चाहे वो वन लाइनर हो, चाहे वो दो या तीन चार बड़े बड़े क्वेश्चन में मैंने इसके अंदर लिए हैं, छः छः नंबर के क्वेश्चन में लिए हैं। और बहुत कुछ जैसे आप इसके अंदर इस चैप्टर में सीखने वाले हो कि जो ये मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन है, मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है, इसमें खुदाई करने से हमें क्या-क्या मिला, बहुत कुछ इसके अंदर अपन पढ़ने वाले हैं। चाहे उर सिटी, उर शहर हो, चाहे वो मारी शहर हो, इनके बारे में पढ़ोगे आप, गिलगमेश महाकाव्य यानी गिलगमेश एपिक के बारे में पढ़ोगे, मतलब ऐसी ऐसी बातें जो बहुत आगे आपके फ्यूचर में बहुत काम आएगी। आपको करना क्या है, मेरे से एक प्रॉमिस करना है अभी, क्योंकि ये वीडियो डेढ़ घंटे से भी ज़्यादा का है, एक घंटे चालीस मिनट पैंतीस मिनट का लगभग ये वीडियो बनेगा। तो आपको इस पूरे डेढ़ पौने दो घंटे तक बिल्कुल, अ, बिल्कुल एक कहते हैं ना फुल एक ही जगह ध्यान लगा के सुनना है और, अ, सारे क्वेश्चन आंसर बनाए हुए उनको साथ की साथ नोट करना है। ये प्रॉमिस मैंने आपको पहले कह दिया था करना है वीडियो, इसीलिए पूरा चैप्टर एक साथ आज कंप्लीट हो जाएगा। और जो सुपर जो एम सी क्यूज अपन वीडियो बनाए थे, टॉप एम सी क्यूज वाला वीडियो, वो अपन ने पहले अपलोड कर दिया था, तो उसका आपको रीटेस्ट देना है एक बार फिर से। उसके बाद में मैं इस, मैं इस चैप्टर का आपके एक टेस्ट बनाऊंगा जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जिसमें one liner, four to five liner या लॉन्ग क्वेश्चन आंसर जो होते हैं ना वो सब होंगे, ठीक है। तो, अ, अब आपको, अ, एक एक क्वेश्चन शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ, अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वारका शीर्ष, द वारका हेड। बहुत ही ये फेमस मूर्ति है, ठीक है। स्त्री की, अ, बड़ी सुंदर मूर्ति बनाई गई है, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार आया है कि तीन हज़ार ईसा पूर्व उरुक नगर में स्त्री का यह सिर एक सफ़ेद संगमरमर को तराश कर बनाया गया था, ठीक है। This women's head was sculpted in white marble at Uruk before three thousand B C, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से वन मार्क्स का फिर बन जाएगा कि ये जो मूर्ति है वो कब बनी, तो तीन हज़ार ईसा पूर्व है। किससे बनाई गई? सफ़ेद संगमरमर से, ठीक है। तो इसलिए डीपली पढ़ना। इसकी आंखों और बाहों में क्रमशः नी-, नीले लाज, लाजवर्द तथा सफ़ेद सीफी और काले डामर की जड़ाई की गई थी, ठीक है, या की गई होंगी। The eyes and eyebrows would probably have taken lapis lazuli, जो ब्लू कलर में, एंड शेल जो कि white, E W H I T H और लिख लेना बीच में, white and bitumen black inlays respectively, ठीक है। ये मूर्तिकला का एक विश्व प्रसिद्ध नमूना है। This is a world famous piece of sculpture, ठीक है। और इसमें, इसके मुख में, मुख, इसके मुख, ठुड्डी, ठोडी और गालों की सुकोमल सुंदर बनावट के लिए इसकी, इसकी बहुत प्रशंसा की जाती है, यानी कि बहुत ही सुंदर बनावट है इसकी, मुख की, ठुड्डी की, गालों की, ठीक है। तो this is a world famous हो गया, admired for the delicate modelling of women's mouth, chin and cheeks, ठीक है। तो अगर टू मार्क्स में आए तो इजीली आप इसका आंसर लिख देना, ठीक है ना, साथ के साथ याद भी हो गया होगा।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, जल प्लावन घटना, स्टोरी ऑफ द फ्लड। ये एक छोटी सी स्टोरी है और मतलब ऐसे जो कहानियाँ होती हैं ना, वो कहानियाँ कहानियाँ ही होती है। आपको साइंस की नज़र से नहीं देखना, बस ऐसे ही जो कहानी थी वो देखना है, ठीक है, क्योंकि ऐसी कहानियाँ हमेशा मनगढ़ंत होती है, वही वाली बात है। और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल प्लावन की घटना क्या एग्जाम आएगा क्वेश्चन सीधा सीधा। तो बाइबल जो जानते ही हो, क्रिश्चियन का यानी कि ईसाइयों का प-, पवित्र ग्रंथ है, तो बाइबल के अनुसार ये जलप्लावन पृथ्वी पर संपूर्ण जीवन को नष्ट करने वाला था। ध्यान से सुनना, बड़ी इजी स्टोरी याद हो जाएगी कि according to the Bible the flood was meant to destroy all life on earth. फिर क्या हुआ, नहीं क्या नष्ट करने वाला था, फिर क्या हुआ, किंतु परमेश्वर ने जलप्लावन के बाद भी जीवन को पृथ्वी पर सुरक्षित रखने के लिए नोआ, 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 ठीक है, नोआ नाम के एक मनुष्य को चुना। However, God choose a man, Noah, ठीक है, N O A H, to ensure that life could continue after the flood. अब यहाँ से सीधा फिर वन मार्क्स का एक क्वेश्चन बनेगा कि जो, अ, जनप्लावन की घटना है उसमें उस मनुष्य को जिसको चुना था उसका क्या नाम था, नोआ, ठीक है, इसका जरूर ध्यान रखना। वन मार्क्स में डीपली क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे। नोआ ने एक बहुत विशाल नाव बनाई और उसमें जीव जंतुओं का एक एक जोड़ा रख लिया। ध्यान से सुनना है ना, तो एक एक जोड़ा रख लिया। फिर क्या हुआ, और जब जलप्लावन हुआ तो बाकी सब कुछ नष्ट हो गया, पर नाव में रखे सभी जोड़े सुरक्षित बच गए। बताओ, ऐसी ही कहानी मेसोपोटामिया के परंपरागत साहित्य में भी मिलती है। इस कहानी के मुख्य पात्र को जीवशूद्र या उतना पिष्टिम कहा जाता था। ऐसा मान लो कि बड़ी इजी सी है कि एक स्टोरी ऐसी है कि नोआ नाम का एक व्यक्ति था, उसने क्या करा कि एक नाव बनाई, उसके अंदर जीव जंतुओं के जोड़े रख दिए। तो जैसे ही जलप्लावन हुआ, मतलब एकदम बाढ़ फ्लड की तरह आया ना, तो बाकी सब तो मर गए, लेकिन जो जो उस नाव के अंदर रखे थे जोड़े बना के वो सब बच गए। बस एक छोटी सी स्टोरी है। अब बात यह आएगी कि इस कहानी के जो मुख्य पात्र होते हैं, मतलब जो कहानी में स्टोरी में सुनाने वाले होते हैं ना पात्र, तो उसको क्या कहते हैं, तो वो भी वन मार्क्स का नीचे बन जाएगा जीवशूद्र, ठीक है। तो इंग्लिश भी कंटिन्यू कर लेते हैं। मैं Noah built a huge boat an ark, he took a pair each of all known species of animals and birds on bo-, uh, board the ark, A R K O, ठीक है, which, uh, survived the flood. There was a strangely similar, uh, story in the Mesopotamian, uh, Mesopotamian, uh, tradition where the principal character was called Ziusudra. ध्यान रखना Z I U S U D R A, Ziusudra बोल दो चाहे उतना पिष्टिम, उतना पिष्टिम, ठीक है, ये नाम था, वेरी इंपॉर्टेंट। ये था अपना क्वेश्चन नंबर 17। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 18, मेसोपोटामिया के प्राचीनतम नगरों का निर्माण कांस्य युग यानी लगभग 3000 ईसा पूर्व में शुरू हो गया था। ये वैसे तो क्वेश्चन नंबर 18 है, लेकिन मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बना के लिखे हैं, तो ये सीधा आप ऐसा कैसा उतार लेना, नहीं क्वेश्चन नहीं, आंसर क्वेश्चन एक साथ मिक्स है। तो वन मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो गया कि the earliest cities in Mesopotamia date back to the bronze age C 3000 BC, ठीक है। सेकंड पॉइंट है कांसा तांबे और रांगे के मिश्रण से बनता है। एग्जाम में वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाएगा कांसा किन दो धातुओं से बनता है, तो तांबे और रांगे के मिश्रण से बनता है, ठीक है। Bronze is an alloy of copper and tin, very important है। तीसरा बन जाएगा मेसोपोटामियाई हथियार भी कांसे के ही होते हैं। Mesopotamian weapons were also to bronze. Example देना चाहो दे लेना कि भाले जो होते हैं ना, भाले की जो नोकें होती है, आगे की नोक जो तीखी जो नोक होती है वो कांसे की बनी होती है। The tips of the spears, very important है। तीनों तीन क्वेश्चन है वैसे तो, लेकिन मैं इसको अठारह का नंबर देख के लिख दिया, ठीक है। वन वन मार्क्स से तीन क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मेसोपोटामिया की साक्षरता, लिटरेसी ऑफ मेसोपोटामिया। अगर वन या टू मार्क्स में आ जाता है कि क्या साक्षरता कैसी थी, क्या लोग पढ़े लिखे थे या नहीं थे, ऐसा कैसा भी क्वेश्चन आए तो आपको लिखना है कि मेसोपोटामिया के बहुत कम लोग पढ़ लिख सकते थे। Very few Mesopotamians could read and write. क्या कारण था? इसका कारण ये था कि न केवल प्रतीकों या चिन्हों की संख्या सैकड़ों में थी, बल्कि ये कहीं अधिक अधिक पेचीदा थी। पेचीदा का मतलब बहुत मुश्किल, बहुत डिफिकल्ट थी। देखो सैकड़ों की संख्या में तो चिन्ह याद करो पहले। अब इतने मुश्किल स्टडी जब होती है ना तो ज़्यादा स्टडी नहीं हो पाती, ठीक है। तो लोग पढ़ने से फिर डरते थे, नहीं पढ़ते थे, क्योंकि इतनी मुश्किल स्टडी होगी, बहुत पेचीदा थी। तो ये कारण था। और बहुत संख्या में चिन्ह थे, सैकड़ों संख्या में, वो उनको साइन को याद करो, इसलिए। तो रीज़न क्या था कि not only were there hundreds of sign to learn, many of these were complex, वो बहुत मुश्किल भी थे। और फिर एक बात और थी इसी का कारण, कारण में लिखना है, दो कारण है इसके, कि अगर राजा स्वयं पढ़ सकता था तो वह ये चाहता था कि प्रशस्तिपूर्ण अभिलेखों में उन तथ्यों का उल्लेख अवश्य किया जाए। और सीधी सी बात, राजा को अगर समझ में आ गई ना तो वह कहता नहीं नहीं सही है, यही चिन्ह होने चाहिए जो मैं पढ़ सकता हूँ, जो वो अपने हिसाब से और ज़्यादा मुश्किल बना दी उसने कि if king could read he made sure that this was recorded in one of his boastful in in inscriptions, ठीक है। तो ईजी है, ये कारण भी दे देना, नोट्स इसी तरीके से लिखना, पॉइंट बना के कारण सही, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उरूक से क्या अभिप्राय है? What is Uruk? मैं तो आंसर है मेसोपोटामिया की परंपरागत कथाओं के अनुसार उरुक एक अत्यंत सुंदर शहर था जिसके अक्सर केवल शहर कहकर ही जिसको जिसे अक्सर केवल शहर कहकर ही पुकारा जाता था। बस मतलब इतना फेमस था कि शहर, तो शहर का मतलब उरुक, इतना वर्ल्ड फेमस। जैसे अभी अपन कोई सिटी या शहर का नाम लेते हैं तो उसका नाम लेते हैं, लेकिन इसमें उस टाइम पर नाम लेने की जरूरत नहीं थी, हर कोई ये समझता है अच्छा शहर मतलब उरुक, यानी कि the Mesopotamian tradition Uruk was the city par excellence often known simply as the city, ठीक है। तो वेरी इजी, टू मार्क्स में अगर क्वेश्चन आ जाता हो तो आ जाएगा, ठीक है, लिख देना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, उरुक के प्राचीन शासक का क्या नाम था? What was the name of the ancient ruler of Uruk? तो था एन मर्कर, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सुमेरियन महाकाव्य किस शासक के बारे में है, ठीक है। Which ruler is Sumerian epic about? तो वो भी एन मरकरी हैं, ठीक है, एन मरकर। ध्यान रखना यहाँ पर दो बातें घुमा फिरा के पूछी जा सकती है कि एन मरकर जो शासक है उसके बारे में कौन सा महाकाव्य या एपिक लिखा गया, तो आपका आंसर होगा सुमेरियन, ठीक है। इसका ज़रूर ध्यान रखना, ये छोटे क्वेश्चन कैसे भी घुमाए जा सकते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू।
अब लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23। बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार पॉइंट बना बना के मैंने इसका आपके आंसर लिखा है कि दक्षिणी मेसोपोटामिया के शहरीकरण का वर्णन करते हुए वहाँ के मंदिरों के निर्माण एवं उनके महत्व की विवेचना कीजिए। Describe the urbanisation of southern Mesopotamia, discuss the construction of temples and their importance there. ये आपको इसमें लिखना है। मतलब दो बातें पूछे, एक तो शहरीकरण मतलब अर्बनाइजेशन, एक मंदिरों का निर्माण यानी कंस्ट्रक्शन ऑफ टेम्पल्स, और तीन बातें पूछी, सॉरी, मंदिरों का महत्व भी, इंपॉर्टेंस ऑफ टेम्पल्स। तीन बातें शानदार लिखेंगे अपन, तीन, तीनों बातें अलग-अलग पूछी जाएगी तो अलग-अलग याद कर लेना, अलग-अलग भी लिख सकते हो, और एक साथ तो एक साथ, ऐसा, ठीक है। शहरीकरण, पहली बात करते हैं अपन अर्बनाइजेशन की। तो 5000 ईसा पूर्व दक्षिण मेसोपोटामिया में बस्तियों का विकास होने लगा था। अब सीधा क्वेश्चन वन मार्क्स का यहीं से आएगा कि दक्षिण मेसोपोटामिया में शहरीकरण कब स्टार्ट हो गया या फिर बस्तियों का विकास कब होने लग गया, तो 5000 ईसा पूर्व, मतलब वन मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो गया। ध्यान रखना, मैंने आपको पहले भी कहा था कि थ्योरी में एक एक नंबर के क्वेश्चन छुपे हुए हैं, ठीक है। From 5000 BC settlements had begun to develop in southern Mesopotamia. फिर ये शहर कितने तरह के थे, तो ये शहर कई तरह के थे, बेसिकली तीन आपके कोर्स में दे रखे हैं। These were the, these were of various kinds. First वे जो मंदिर के चारों ओर विकसित हुए, ठीक है, those that gradually developed around temples. Second जो व्यापार के केंद्रों के रूप में विकसित हुए, those that developed as centres, ठीक है। तीसरा शाही शहर थे, ये थे इंपीरियल सिटीज़ बोल दो चाहे रॉयल सिटी बोल दो, ये राजा महाराजा रहा करते थे यहाँ पर। तो मतलब बहुत ईजी है, टाइम पीरियड याद हो गया। और तीन तरह के, एक तो वो होते थे जो हमेशा लोग क्या है कि अपन आज भी देखते हैं कि भगवानों के मंदिर सबसे पहले लोग बनाते हैं जहाँ आसपास रहते हैं, मतलब ऐसा होता है, तो वो उस टाइम पर भी था। तो पहली बात तो ये जो शहर वहाँ होते थे जहाँ मंदिर के चारों ओर, जैसे कोई बड़ा मंदिर है तो उसके चारों ओर उन लोगों ने अपने घर बना लिए, शहर बना लिए। दूसरा व्यापारिक केंद्र, जहाँ व्यापार किया जा सके, क्योंकि आमदनी भी तो होनी चाहिए, तो जहाँ व्यापारिक केंद्र होता था वहाँ पर भी वो बना लेते थे। तीसरा फिर शाही शहर तो होते ही थे, रॉयल सिटी, जहाँ राजा महाराजा या फिर वहाँ के जो राज करने वाले जो शासक थे, रूलर से, वो रहा करते थे। ईजी है, बहुत ईजी याद हो गया। अब सेकंड हेडिंग थी मंदिरों के निर्माण में, कंस्ट्रक्शन ऑफ टेम्पल्स। इसका क्या मामला है, तो बाहर से आकर बसने वाले लोगों ने अपने गाँव में कुछ चुने हुए स्थानों या मंदिरों का बनाना, उनका पुनर्निर्माण शुरू कर दिया, ठीक है। बाहर का मतलब यहाँ पर समझ रहे हो, जैसे कि सिटी में भी तो लोग बाहर से आके अपना घर ले लेते हैं, वहाँ रहने लग जाते हैं, वैसे ही बाहर से जो आके लोग रहने लगे गाँव से आके, तो फिर वहाँ उन्होंने देखा आसपास में जो मंदिर है जिसका जो टूटा उठा है तो उस मंदिर को ठीक किया, मतलब उसका रिकंस्ट्रक्शन किया, उसको ठीक करके। तो मतलब अपन बात करें मंदिर का निर्माण कैसे हुआ, इसलिए अपन मंदिरों के बारे में लिखेंगे।
तो कुछ चुने हुए स्थानों या मंदिरों को बनाना शुरू किया, उनका पुनर्निर्माण शुरू किया। मतलब early settlers began to build and rebuild temples, ठीक है। रीबिल्ड का मतलब फिर से पुनर्निर्माण करना, temples at selected spots in their villages, ठीक है। दूसरा क्या करा, अब यहीं पर वो जो हमने वन मार्क्स का फिर क्वेश्चन बन गया कि पहला ज्ञात मंदिर एक छोटा सा देवालय था। सबसे पहला ज्ञात मंदिर एक छोटा सा देवालय था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आएगा, सबसे पहला ज्ञात मंदिर कौन सा था, तो आप लिखो कि छोटा सा देवालय। फिर जो कच्ची ईंटों का बना हुआ था, the earliest non temple was a small shrine made of unbaked bricks. सीधा सीधा इसको अंडरलाइन करते जाना, वन मार्क्स वाले जितने भी क्वेश्चन है ना उनको अलग कलर के पेन से अंडरलाइन करते जाना अपने नोट्स में, ठीक है, ताकि आपको ये पता रहेगा कि ये ठीक है। नेक्स्ट, मंदिर विभिन्न प्रकार के देवी देवताओं के निवास स्थान थे, जैसे यानी कि temples were the residence of various gods of the moon god of Ur और इनाने। देखो ध्यान रखना कि उर को तो चंद्र देवता कहा जाता था और इनाना, इनाना को the goddess of love and war, Inanna जो प्रेम युद्ध की देवी थी, ठीक है, प्रेम की देवी भी इनाना और युद्ध कराने वाली देवी भी इनाना। ये तो खैर आपस में जुड़े हुई बातें, प्रेम और युद्ध तो चलता रहता है। तो मेरी बात को ध्यान से समझना कि उर, उर चंद्र देवता एग्जाम में आ सकता है वन मार्क्स का क्वेश्चन कि उर को कौन सा देवता के रूप में पूजा जाता था वहाँ पर मेसोपोटामिया में, तो आप कहेंगे चंद्र देवता, यानी कि मतलब मून गॉड। और इनाना को, इराना को, इनाना को love and war, goddess of love and war, यानी कि प्रेम और युद्ध की देवी। और ये मंदिर ईंटों से बनाए जाते थे, वेरी इंपॉर्टेंट बात है। और समय के साथ फिर बड़े होते गए, वो तो खैर सिंपल सी बात है, वो तो आज भी ऐसे ही होता है, मंदिर फिर धीरे धीरे बड़े होते चले जाते हैं। Constructed in bricks, temples become larger over time, ठीक है, बहुत ही ईजी चीज़ थी। थोड़ा सा और लिख दो मंदिरों के बारे में कि मंदिरों की बाहरी दीवारें कुछ खास अंतरालों के बाद भीतर और बाहर की ओर मुड़ी हुई होती थी, यही मंदिरों की विशेषता थी। Temples always had their outer walls going in and out at regular intervals which no ordinary building uh, ever had. अब सुनना मेरी बात, ये क्वेश्चन वन मार्क्स में यहाँ से फिर आ जाएगा, अंडरलाइन कर लेना, बॉक्स बना लेना कि मंदिरों की क्या खास बात थी या फिर मंदिरों की क्या विशेषता थी। अगर आपसे वो विशेषता पूछे, खास बात पूछे, तो ये खास बात थी जो मैंने लास्ट की दो तीन लाइन लाइन नीचे लिखी है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन इसी का है, मंदिरों का महत्व, इंपॉर्टेंस ऑफ टेम्पल्स। मंदिरों का महत्व क्या था उस टाइम पर, क्यों लोग मंदिर बनाते थे? तो महत्व ये था कि देवता पूजा का केंद्र बिंदु होता था, the god was the focus of worship, ठीक है। और इसलिए लोग क्या करते थे, लोग देवी देवताओं के लिए अन्न, दही और मछली लाते थे, ठीक है। यानी कि To him और her people brought grain, curd and fish. Curd मतलब दही, फिश मछली हो गई, ठीक है। और फिर आराध्य देव सैद्धांतिक रूप से खेतों, मत्स्य क्षेत्रों और स्थानीय लोगों के पशुधन का स्वामी माना जाता था। और देखो ये आज भी हैं, लोग ऐसे ही अपने भगवानों को, को मानते हैं। और आराध्य देव का मतलब जो कुछ लोगों के अपने स्पेशल भी होते हैं, जैसे कोई कोई माता जी को मानते हैं, कोई अलग अलग होता है, ठीक है। तो आराध्य देव जो सैद्धांतिक रूप से लोग क्या करते हैं, किसान होते हैं ना, वो अपने खेतों के अंदर रखते हैं, तो सैद्धांतिक तौर पर, ठीक है। यानी कि the god was also the theoretical honour of the agriculture field, the fisheries and the herds of the local community, ठीक है। वो वहाँ के उनको मानते थे, भगवान मानते थे। और कृषि वगैरह जो भी कोई मछली पालन वाले मत्स्य पालन करते थे, फिशरी, ठीक है, वो सब वहाँ अपने स्थानीय लोगों के जो पशुधन उन सब का स्वामी माना जाता था कि ये भगवान है, इनके सामने मतलब उन्हीं को वो मानते थे, ठीक है। और समय आने पर उपज को उत्पादित वस्तुओं में बदलने की प्रक्रिया भी यहीं की जाती थी। अपन क्या पढ़ रहे हैं, महत्व है, मतलब इंपॉर्टेंस क्या था। अब जैसे टाइम हो गया किसका, फसल पकने का, तो फसल पकने का टाइम होते ही फिर क्या होगा कि अब इसमें जितना भी धान निकलेगा वो उस मंदिर के सामने निकलेगा, वहीं पर एक बार रखते थे फिर वहाँ से ले जाते थे, इतना मानते थे। बताओ, in time the processing of produce was also done in the temple. Organiser of production of a level above the household, employer of merchant and, यानी कि घर परिवार के ऊपर के स्तर के व्यवस्थापक, व्यापारियों के नियुक्ता और अन्न या हल जोतने वाले पशु, रोटी, जौ की शराब, मछली आदि के आवंटन और वितरण के लिखित अभिलेखों के पालक के रूप में मंदिर ने धीरे धीरे अपने क्रियाकलाप बढ़ा लिए और मुख्य शहरी संस्था का रूप ले लिया। इंग्लिश में अपन मर्चेंट्स एंड पढ़ चुके थे। Keeper of written records of distributions and allotments of grain, वो अलॉटमेंट स्पेलिंग कंटिन्यू कर लेना वहाँ, उसके बाद नीचे plug animals, bread, beer, fish etcetera. The temple gradually developed its activities and become the main urban institutions, ठीक है। तो मतलब इतना इंपॉर्टेंट था, हर कोई वहीं पर, जैसे कोई भी अगर डॉक्यूमेंट्स का काम करना है तो भी मंदिर, मतलब मंदिर के सामने रख के वो क्या कि कसम खा लेते ऐसा मान लो कि वहाँ पर कोई झूठ नहीं बोलता था, ऐसा माना जाता था। और फिर वहीं पर अगर अनाज का बंटवारा करना है तो सभी मिलके वहीं पर करते थे कि मंदिर के सामने कर रहा है, तो मतलब एक विश्वास था, ठीक है। ये सारी कुछ इनमें इंपॉर्टेंस में लिख देना आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर तो मैंने ऐसे लिखा है वन मार्क्स में इजीली, हालांकि अपन थ्योरी में पहले पढ़ चुके। मेसोपोटामिया की लिपि क्या कहलाती थी, what was the Mesopotamian script called, तो वो क्यूनिफॉर्म या कीलाकार, यानी कि क्यूनिफॉर्म। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, फिर एक बड़ा और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ज़्यादा बड़ा नहीं है वैसे, कि मेसोपोटामिया ज़मीन में प्राकृतिक उपजाऊपन होने के बावजूद कृषि कई बार संकटों से क्यों गिर जाती थी। Despite the natural fertility of the Mesopotamian land, why did agriculture sometimes face difficulties. देखो होता क्या था कि वैसे तो मेसोपोटामिया की जो ज़मीन थी ना वो बहुत फर्टाइल थी, बहुत उपजाऊ थी, लेकिन फिर भी जो है कृषि एग्रीकल्चर उतनी अच्छी नहीं होती, बीच बीच में क्यों संकट हो जाते।
और ध्यान रखना ऐसे रीज़न वाले क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हें वो ये जानना चाहते हैं एग्जामिनर कि आपने डीपली स्टडी करी है क्या, ठीक है। तो इसका रीज़न ये था क्योंकि फरात नदी की प्राकृतिक धाराओं में किसी वर्ष तो बहुत ज़्यादा पानी बह आता था और फसलों को डुबो देता था, और कभी-कभी ये धाराएं अपना रास्ता ही बदल लेती थी जिससे खेत सूखे रह जाते थे। Because the natural outlet channels of the Furat, ये ई यू ई छोटा सा लिखा हुआ ध्यान रखना, Furats would have too much water one year and flood the crops and the sometimes they would change course altogether. तो देर वर ये हो गया, ठीक है। फिर there were man made problems as well, यानी कि इन प्राकृतिक विषमताओं के अलावा कई बार मानव निर्मित समस्याएं भी आ खड़ी होती थी। कैसे मानव निर्मित, कैसे ह्यूमन मेड, कैसे कि जो लोग इन धाराओं के ऊपरी इलाकों में रहते थे ना, वे अपने पास की जलधारा से इतना ज़्यादा पानी अपने खेतों में ले लेते थे कि धारा नीचे की ओर बसे हुए गाँवों तक पहुँच ही नहीं पाती थी, ठीक है। तो ये मैन मेड प्रॉब्लम थी, मतलब कुछ लोगों के द्वारा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती थी कि those who lived on the upstream structures of a channel could divert so much water into their fields then villages downstream were left without water. वो बिना पानी के रह जाते, उन तक पानी पहुंचता नहीं तो उनकी फसल तो हो गई ख़राब। और ये अभी भी होता है, अभी जैसे नहरें वगैरह, अब जैसे हमारे अपने राजस्थान की बात करें तो हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर में इनमें नहरों से ही खेती होती है, हरियाणा में भी नहरों से खेती होती है, पंजाब में भी नहरों से खेती होती है, कैनाल से। तो वो ऐसा डिस्प्यूट वहाँ पर भी चलते रहते हैं कि तूने बीच में मतलब पानी ज़्यादा रोक लिया वगैरह, ऐसा खूब सारे ऐसे अभी भी चलते हैं, ऐसा भी वो लोग करते हैं। तो ये मैन मेड प्रॉब्लम्स है, इंसानों के द्वारा ही कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर जाते हैं जो आगे के लिए नुकसान, आगे वाली फसल फिर नुकसान हो जाती है। ये लोग अपने हिस्से की सारणी में से गाद यानी कि जो मिट्टी नहीं निकालते थे, जिससे बहाव रुक जाता था और नीचे वालों को पानी नहीं मिलता। भाई जैसे जहाँ पानी चलता है ना वो एक धोरा सा बन जाता है, गाद, उसके नीचे फिर चिकनी चिकनी मिट्टी जो गीली गीली होती है नीचे जम जाती है, ठीक है। और ये मतलब नीचे मतलब साइडों में जम जाती है, तो वो फिर क्या है कि जो वो जो बनी हुई कैनाल वो थोड़ी संकरी हो जाती है, पतली हो जाती है, उसमें बीच बीच में गाद या मिट्टी को हटाने पड़ता रहना पड़ता है। लेकिन ये लोग जानबूझ कर नहीं हटाते, उन्हें पता था कि हटा देंगे तो फिर आगे स्पीड रह जाएगी, तो उससे बहाव रुक जाता और नीचे वालों को पानी पहुंचता ही नहीं, ठीक है। यानी कि और they could neglect to clean out the silt from their stretch of the canal sorry channel blocking the flow of water further down, ठीक है। तो ये था 25 क्वेश्चन, वेरी इजी। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 26, मेसोपोटामिया में राजा के पद का विकास कैसे हुआ, वर्णन कीजिए। फिर ये मान सकते हो कि जो मेसोपोटामिया में जो किंग है ना राजा, वो और पावरफुल कैसे बना, ये भी क्वेश्चन एक ही तरह का, कैसा भी हो आपको आंसर ये लिखना है। मतलब how did the position of the king develop in Mesopotamia describe, ठीक है। तो आंसर देखते हैं, मेसोपोटामिया के तत्कालीन देहातों में ज़मीन और पानी के लिए कई बार झगड़े हुआ करते थे, ठीक है। और झगड़ों का कारण अपने अपने अभी ऊपर पढ़ ही लिया, कैसे लोग पानी रोक लेते थे, इसलिए वजह से लोगों के आपस में देहातों मतलब भी गाँव ही होते हैं, ठीक है, उनमें ज़मीन को और पानी को लेकर बहुत झगड़े हुआ करते थे।
The early Mesopotamian countryside saw repeated conflict over land and water. ठीक है, अब इससे क्या होगा कि जब किसी क्षेत्र में लंबे समय तक लड़ाई चलती थी तो जो मुखिया होता था ना, वो फिर आपस में सीधी सी बात है, पहले किसान लड़ते, किसानों के बाद वहाँ के फिर राजा जो होते थे, मुखिया जो होते थे, वो लड़ लड़ लेते आपस में। तो जो मुखिया लड़ाई जीतते थे वे अपने साथियों एवं अनुयायियों को लूट का माल बांट कर खुश कर देते थे। ठीक है, यानी कि when there was continuous warfare in region, तो those chief, चीफ का मतलब जो वहाँ के मेन हेड होते थे, who had been uh, successful in war could oblige their followers by uh, followers by distributing the loot and could take prisoners from the defeated group of employ as their guardians और सर्वेंट। हाँ ठीक है, उनको माल देके खुश कर लेता और उसके बाद में हार जाते थे ना, वो हारे हुए समूह में से लोगों को बंदी बनाकर अपने साथ ले जाते थे, जिन्हें वे अपने चौकीदार या नौकर बना लेते। ठीक है, यहाँ तक अपने इंग्लिश में पढ़ लिया। फिर so they could increase their influence and clout, इस प्रकार वे अपना प्रभाव और अनुयायियों की संख्या बढ़ा लेते। अब जैसे खुद तो जीत गए, तो जो हार गए ना उनको पकड़ के ले आए थे अपने यहाँ, तो फिर खुद की संख्या और बढ़ जाती। तो जितने ज़्यादा खुद के पास में सैनिक होंगे, आदमी होंगे, राजा उतना ही मजबूत कहलाता है। तो वो अपने अनुयायियों की या अपने फॉलोअर्स की संख्या इस तरीके से बढ़ा लेता था। ठीक है, फिर क्या हुआ कि लेकिन बाद में एक समय आया जब इन नेताओं ने समुदाय के कल्याण पर अधिक ध्यान देना शुरू कर दिया। अब क्या हुआ कि ऐसे राजा सोचता कि यार रोज़ लड़ेंगे, इनको उठा लेंगे, ऐसे तो काम नहीं चलेगा, थोड़ा बहुत काम भी करना पड़ेगा। तो in time victories chief began to offer precious booty to the gods and thus beautify the communities temples. ठीक है, इसलिए फिर मंदिरों वगैरह का उन्होंने काम शुरू किया और इसके फलस्वरूप उसमें क्या हुआ कि जिसके फलस्वरूप नई नई संस्थाएं और परिपाटियां स्थापित हो गई। इस समय के विजेता मुखियाओं ने कीमती भेंटों को देवताओं पर अर्जित करना शुरू कर दिया, जिससे समुदाय के मंदिरों की सुंदरता बढ़ गई। उन्होंने लोगों को उत्कृष्ट पत्थरों और धातुओं को लाने के लिए भेजा। They would send men out to fetch fine stones and metal for the benefit of the god and community and organize the distribution of temple wealth in an efficient way by accounting for things that came in uh, and went out. जो देवता और समुदाय को लाभ पहुंचा सके तथा मंदिर की धन संपदा के वितरण का और मंदिरों में आने जाने वाली वस्तुओं का हिसाब किताब रखकर प्रभावी तरीके से संचालन कर सके। यहाँ तक अपन इंग्लिश पढ़ लिया, फिर इंग्लिश स्टार्ट करते हैं। As the poem about Enmerkar shows, this gave the king high status and the authority to command the community. ठीक है, जैसा कि एनमर्कर से जुड़ी कविताएं व्यक्त करती हैं कि इस व्यवस्था ने राजा को ऊंचा स्थान दिलाया तथा समुदाय पर उसका पूर्ण नियंत्रित हो गया। तो सीधी सी बात है, राजा महाराजा ने मंदिरों वगैरह काम किया तो लोगों की नज़र में राजा बहुत बड़ा आदमी बन गया। तो इस तरीके से राजा ने अपना खुद का मतलब खुद को मजबूत किया, ठीक है। और फिर एक काम और बहुत बढ़िया किया इन्होंने कि मुखिया लोगों ने ग्रामीणों को अपने पास बसने के लिए प्रोत्साहित किया कि आप हमारे पास रह जाओ, यहीं पर हो, हमारे पास में घर बना लो। उससे क्या होगा, उससे राजा को फ़ायदा भी है। कैसे? और वैसे जनता को भी फ़ायदा है कि चलो पूरी सुख सुविधाएं मिल जाएगी। राजा को ये फ़ायदा है कि जब भी जरूरत पड़ेगी तो सैनिक तैयार हो जाएंगे उसके, ठीक है, जिससे कि वे आवश्यकता पड़ने पर तुरंत अपनी सेना इकट्ठी कर सके, क्योंकि अपने पास में ही थे, उनको जगह लेगा, उठा लेगा। तो leaders encouraged the settlement of villagers close to themselves to be able to uh, rapidly get an army together, ठीक है। इस तरीके से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर 26 कंप्लीट। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 27। देखो उरुक शहर बहुत फेमस शहर था अपने मेसोपोटामिया का, तो वहीं से क्वेश्चन पूछा है कि उरुक में हुई तकनीकी प्रगति का वर्णन कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट, अलग से पूछा गया क्वेश्चन है। Describe the technical advance at Uruk, ठीक है। तो इसका आंसर ये लिखना है आपको कि 3000 ईसा पूर्व, अच्छा ये क्वेश्चन वन मार्क्स में फिर आ सकता है कि उरुक में तकनीकी प्रगति कब हुई, तो 3000 ईसा पूर्व, वन मार्क्स का क्वेश्चन सीधा तैयार हो गया। तो 3000 ईसा पूर्व के आसपास उरुक में खूब तकनीकी प्रगति भी हुई। There were also technical advance at Uruk around 3000 BC, ठीक है। अनेक प्रकार, अब क्या क्या हुई वो लिखना है कि अनेक प्रकार के शिल्पों के लिए कांस्य के औजारों का प्रयोग होता था। Bronze tools came into use for various crafts, ठीक है। और जो वास्तुविद होते थे, मतलब जो आर्किटेक्ट होते थे, वास्तुविदों ने ईंटों के स्तंभों को बनाना सीख लिया था। स्तंभ का मतलब खंभे या पोल होता है, ठीक है। Architect learn to construct brick columns, there being no suitable wood to bear the weight of the roof of large halls, क्योंकि उन दिनों बड़े बड़े कमरों की छतों के बोझ को संभालने के लिए शहतीर बनाने हेतु उपयुक्त लकड़ी नहीं मिलती थी। जब लकड़ी नहीं मिलती थी, बड़े बड़े कमरे बनाने पड़ते थे, उनकी छत तैयार करने के लिए क्या कर लिया फिर उन्होंने, ईंटों के स्तंभ बनाना सीखे, जो आज फेमस है। आजकल तो वैसे ईंटों की दीवारें ही होती है, ब्रिक्स की, तो उन्होंने उस टाइम पर ये सीख लिया था, ठीक है। तो बहुत ईजी है। फिर और क्या करा इन्होंने कि सैकड़ों लोगों को चिकनी मिट्टी के शंकु, यानी कि जो कोन होते हैं ना, मैथ्स में पढ़ते हैं अपन कोन, शंकु, उसको बनाने और पकाने के काम में लगाया जाता था। यानी hundreds of people were put to work at making and baking clay cones, ठीक है। फिर क्या होता था कि इन शंकुओं को भिन्न भिन्न रंगों में रंग कर मंदिरों की दीवारों में लगाया जाता था, ठीक है। फिर that could be pushed into temples walls, painted in different colours, creating a colourful mosaic, ठीक है। यानी कि विभिन्न रंग कर दीवारों में लगाया जाता, जिससे कि दीवारें विभिन्न रंगों में सुशोभित हो जाती थी। मतलब ऐसे तिकोने टाइप के होते थे कौन, तो आपको बताइए, उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर करते कि बहुत ही प्यारे प्यारे लगते थे। उनको वहाँ पर विभिन्न जो दीवारें होती थी ना इनकी मंदिरों की, उन पर रख दिया जाता था, तो उनको मतलब कलरफुल नजर आता था। ये भी एक बहुत अच्छा तरीका था। फिर मूर्ति कला के क्षेत्र में भी उच्च कोटि की सफलता प्राप्त की गई। इस कला के सुंदर नमूने आसानी से उपलब्ध होने वाली चिकनी मिट्टी की अपेक्षा अधिकतर आयातित पत्थरों से तैयार किए जाते थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ चिकनी मिट्टी से काम करते हैं, ये बाहर से पत्थर भी खरीदते थे, आयात मतलब इम्पोर्ट करते थे स्टोन को, फिर वो इम्पोर्ट करते थे और उससे भी इन्होंने खूब कलाकृतियाँ की हैं, ठीक है। चिकनी मिट्टी तो खैर वो होती है जो उससे भी बनाते थे, लेकिन इन्होंने पत्थरों के भी बनाए हैं, ठीक है। इसका मतलब ये कह सकते हैं कि बहुत उच्च कोटि की ये चित्रकारी थी उस टाइम पर, मूर्ति कला काम किया था इन्होंने उस टाइम पर, ठीक है। यानी कि in sculpture there were superb achievements not in easily available clay but in important stone. ऐसे नहीं मिल जाती है चिकनी मिट्टी तो चलो इजीली खेतों में मिल जाती है, लेकिन स्टोन को ये क्या करते थे, इंपोर्ट करते थे, ठीक है। इस तरीके से बहुत सुपर्ब अचीवमेंट था इसमें, ठीक है, आर्क स्कल्पचर में। फिर नेक्स्ट देखते हैं अपन, एक बहुत फेमस है जो मैं अब बोलने जा रहा हूँ लाइन, कुम्हार के चाक का निर्माण, बहुत इंपॉर्टेंट था, पॉटर्स व्हील, ठीक है। अलग से वन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा। कुम्हार जो होते हैं जो चिकनी मिट्टी के गड्ढे वगैरह बनाने का काम करते थे, लेकिन इनको चाक का निर्माण मिल गया, चाक का काम उस टाइम पर हो गया था, जो आगे चलकर इस चाक से कुम्हार की कार्यशाला में एक साथ बड़े पैमाने पर दर्जनों एक जैसे बर्तन बनाने से आसानी आसानी हुई, मतलब आसानी से बनाए जाने लगे। चाक का मतलब होता है जहाँ पर ये घड़े मटकियाँ अलग अलग तरह के बनाए जाते हैं ना, वो घूमती रहती है वो, तो मतलब वो उस टाइम पर इन्होंने खोज होगी तो अब ईजिली बहुत कम टाइम में एक जैसे सेम टू सेम अलग अलग तरह के बनाना बहुत ईजी हो गया कुम्हार के लिए। तो कुम्हार के चाक का निर्माण बहुत बड़ी इनको चीज़ हो गई। The potter's wheel in the long run the wheel enables a potter's workshop to mass produce dozens of similar pots at a time, हजार मतलब दर्जनों संख्या में एक जैसे बर्तन, क्योंकि ईजी है, फिर उसके ऊपर तो बिल्कुल सेम स्ट्रक्चर बनता है। आपने भी देखा होगा आजकल कभी कभी कि जैसे गीली मिट्टी चिकनी होती है, उसके ऊपर जैसे एक, एक, एक उंगली रखते हैं, एक उंगली रखते हैं, फिर उंगली चारों ओर फिर घूमती रहती घूमती रहती घूमती रहती, फिर वो चारों ओर घड़े के ऊपर एक स्ट्रक्चर शेप बन जाती है, तो वो वो वाली चीज़ है, ठीक है। तो इस प्रकार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी एक युगांतकारी परिवर्तन आया। Thus there was a technic technological landmark in Uruk, Uruk शहर में, ठीक है। तो एक से बड़े एक आंसर है, ऐसा कैसा आपको लिखना, ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, छोटा सा, स्टेल क्या है, व्हाट इज स्टेल्स। तो स्टेल एक पत्थर के ऐसे शिलापट होते थे जिन पर अभिलेख उत्कीर्ण किए जाते थे। मतलब ये एक ऐसा मान लो कि एक ऐसा पत्थर होता था, स्टोन होता था, जिसके ऊपर जो शिलापट होते हैं ना, जिनके ऊपर लिखे जाते थे खुदाई कर करके कर करके, बस वो जैसे आपके लिए एक पेज और आप पेन से उसको लिखते हो तो वो पेज आपका भी का पेज उस टाइम का स्टेल होता था, बस, ठीक है।
Steles are stone slabs with inscriptions और कार्विंग्स, ठीक है। तो इजीली वन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाएगा, तो सीधा सा आंसर आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन ये है कि नगरवासियों के सार्वजनिक जीवन में जो मुद्रा थी, जो मनी थी, ठीक है, वो किस प्रकार से अपनी भूमिका निभाती थी। How did money play its role in the public life of the towns people. उस टाइम की बात है, उस टाइम हालांकि मुद्रा ही होती है सब कुछ आजकल तो, लेकिन उस टाइम पर कैसे मतलब उनका इंपॉर्टेंट रोल होता था वो बताना है। तो देखो ये है कि पहली सहस्त्राब्दी ईसा पूर्व के अंत तक पत्थर की बेलनाकार मोहरें जो बीच में आर पार छिदी होती थी। यहीं पर वन मार्क्स का फिर क्वेश्चन तैयार हो गया। आपसे ये पूछेंगे कि जो मुद्रा थी वो कैसी थी, तो आपको ये लिखना है कि बेलनाकार होती थी, मतलब सिलेंड्रिकल शेप में होती थी, और बीच में एक छेद होता था जो आर पार दिखता था, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, यानी कि in the first millen millennium BC cylindrical stone seals pierced down the centre, ठीक है, बीच में छेद होता था, were fitted with a stick and rolled over wet clay so that a continuous picture was created. अब होता क्या था कि बीच में आर पार छिदी होती थी और एक तीली लगाकर गीली मिट्टी के ऊपर घुमाई जाती थी और इस प्रकार उनसे लगाकर चित्र बनाया जाता था। ये मुद्रा का काम था, ठीक है। मतलब जो छेद होता था ना उसमें तीली लगा लेते और जो उनको नीचे फिर वो गीली मिट्टी जो होती थी जिन जिनको उनको चित्रकारी बनानी थी उस पर फिर घुमाते थे, ठीक है। तो उसको ईजिली घुमाने के लिए बड़ी काम आती थी वो मुद्रा, और वे अत्यंत कुशल कारीगरों द्वारा उकेरी जाती थी। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट, हर कोई नहीं कर सकता था, ठीक है। They were carved by very skilled craftsman and sometimes carry writing the name of owner, his god, his official position etcetera. और उसके बाद में क्या क्या लिखने लगे वो लोग कि वे, और कभी-कभी उनमें ऐसे लेख होते थे जैसे कि मालिक का नाम, उसके इष्ट देव का नाम, मतलब जो जिस भी गॉड को मानते हैं वो, और उसकी अपनी पदीय स्थिति, मतलब वो किस पोस्ट पर हैं वो पद, जैसे कि एसडीएम है, वो कलेक्टर है, क्या है स्थिति आदि, ठीक है, इस तरीके से। फिर नेक्स्ट है, किसी कपड़े की गठरी या बर्तन के मुँह को चिकनी मिट्टी से लीप पीत कर उस पर वह मोहरें घुमाई जाती थी, जिससे उसमें अंकित लिखावट मिट्टी की सतह पर छप जाती थी। ये भी इंपॉर्टेंट काम है, ठीक है। A seal could, a seal could be rolled on clay covering the string knot of a cloth package or the mouth of a pot, keeping the content safe, ठीक है। यानी कि किसी कपड़े की गठरी या बर्तन के मुँह को चिकनी मिट्टी से लीप पीत कर उस पर वह घुम मोहर है वो घुमाई जाती थी, जिसमें उसमें अंकित जो लिखावट थी ना वो मिट्टी की सतह पर छप जाती थी, और इससे उस गठरी या बर्तन में रखी वस्तुओं को मोहर लगाकर सुरक्षित किया जा सकता था। भाई जैसे अभी भी होता है ना, जैसे कहीं ट्रेन से सामान आता है तो उसके ऊपर लिखा रहता है कि ये इतना केजी सामान, या फिर कोई पार्सल भेजते हैं तो इतना केजी सामान, उस पर नाम लिखा होता है वगैरह वगैरह, तो ईजिली पहचान हो जाए। वही उस टाइम पर ये ऐसा सील या मोहर लगाते थे उसके ऊपर, ठीक है, ताकि वो सेफ रह जाए।
फिर when rolled on a letter written as clay tablet it become a mark of authenticity, so the seal was the mark on city dwellers role in public life. ठीक है, जब इस मोहर को मिट्टी की बनी पट्टिका पर लिखे पत्र पर घुमाया जाता था तो वह मोहर उस पत्र की प्रमाणिकता की प्रतीक बन जाती थी। ठीक है, कि भाई ये जो मोहर उसकी पहचान होती थी, ऐसा मान लो जैसे अभी किसी I S I hallmark होता है वैसे वो प्रमाणिकता बन गई I S I की तरह। ठीक है, कि इस प्रकार मुद्रा सार्वजनिक जीवन में नगरवासी भूमिका को दर्शाती है, यानी कि रोल ऑफ पब्लिक लाइफ। तो इस तरीके से बहुत ईजी सा क्वेश्चन था, लेकिन आपको एज इट इज ऐसा कैसा आपको लिखना, ये था आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। अब देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी, तीसवां, एकल परिवार। ये भी छोटा सा क्वेश्चन है, न्यूक्लियर फैमिली। तो एकल परिवार में एक पुरुष, उसकी पत्नी और बच्चे शामिल होते थे। A nuclear family comprises a man, his wife and children, बस उसने कहते हैं एकल फैमिली। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, होज क्या है? What is sump, S U M P. तो होज ज़मीन में एक ऐसा ढका हुआ गड्ढा होता है जिसमें पानी और मल जाता है। ठीक है, पहले की जो नहाना धोना गंदगी सब सारी उसी में जाती है। A sump is a covered basin in the ground into which water and sewage flow. ठीक है, तो ये भी वन वन मार्क्स में सीधे क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं, तो ईजिली ये भी आपका कंप्लीट। अब देखो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, बत्तीसवां, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। मेसोपोटामिया प्रदेश के उर शहर की खुदाई के फलस्वरूप क्या-क्या तथ्य सामने आए, उन तथ्यों की चर्चा करनी है। What facts came to the fore as a result of the excavation of the city of Ur in Mesopotamia, discuss those facts. Answer है कि उर नगर उन नगरों में से एक था जहां सबसे पहले खुदाई की गई थी। वन मार्क्स का क्वेश्चन सीधा तैयार हो गया। ठीक है, और अंडरलाइन कर लो इसको, और one of the earliest cities to have been excavated. ठीक है, सेकंड, उर मेसोपोटामिया का एक ऐसा नगर था जिसके साधारण घरों की खुदाई 1930 के दशक में सुव्यवस्थित ढंग से की गई। ठीक है, Ur was a town whose ordinary house were systematically excavated in the nineteen thirties. उन्नीस सौ तीस के दशक में लगभग सही तरीके से खुदाई की थी उन्होंने। उसमें टेढ़ी मेढ़ी व संकरी गलियां पाई गई। भाई देखो, मैंने कहा था कि मेसोपोटामिया क्या है। मेसोपोटामिया एक संस्कृति, एक सिविलाइजेशन है। ठीक है, तो सीधी सी बात है, जो सिविलाइजेशन होता है, संस्कृति होती है, उसकी खुदाई की जाती है सभ्यताओं की। तो इसकी खुदाई की गई, तो खुदाई सबसे पहले उर नगर में की गई, पहली बात तो ये। ठीक है, और सही तरीके से खुदाई कब की गई, वो 1930 के दशक में की गई। तो मतलब ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। और जब खुदाई की तो क्या मिला, उसमें ये मिला कि टेढ़ी मेढ़ी व संकरी गलियाँ मिली, जिससे ये पता चलता है कि पहिए वाली गाड़ियाँ वहाँ के अनेक घरों तक नहीं पहुँच सकती थी। ठीक है, ये बात का भी अपन को खुदाई करने से पता चला।
कि नैरो वाइंडिंग स्ट्रीट्स इंडिकेट, देखो वो टी इधर जुड़ा हुआ है, ध्यान रखना, वो आगे उसमें आया नहीं था। Indicate that wheeled carts could not have reached many of the houses, घरों तक नहीं पहुंच पाती थी। और फिर अब क्या करें, जब घरों तक नहीं पहुंच पाते थे फिर वो कैसे सामान को कैसे, वजन को कैसे ढोते थे, तो अनाज के बोरे और ईंधन के गट्टे संभवतः वो गधे पर लाद कर घर तक ला, लाए जाते थे। ठीक है, यानी कि sacks of grain and fine wood would have arrived on donkey back, donkey यानी गधे की बैक पर लाद के लाए जाते थे। अगला, पतली घुमावदार गलियों तथा घरों के भूखंडों का एक जैसा आकार न होने से ये निष्कर्ष निकलता है कि नगर नियोजन की पद्धति बिल्कुल भी नहीं थी वहाँ पर। सिस्टमेटिक ढंग से घर था, यानी कभी तो पतली गलियाँ हैं, कभी घुमावदार गलियाँ हैं। यानी narrow winding streets and the irregular shape of houses plot also indicate on absence of town planning. ठीक है, टाउन प्लानिंग बिल्कुल एब्सेंट थी, वहाँ पर नई प्लानिंग की गई थी। बात आती है पानी की, तो जल निकासी की नालियाँ और मिट्टी की नलिकाएं उर नगर के घरों के भीतरी आंगन में पाई गई, जिससे ये समझा जाता है कि घरों की छतों का ढलान भीतर की ओर होता था। ये साफ पता चल रहा है क्योंकि पानी अंदर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर आंगन में पानी आ रहा है, इसका मतलब जो छत है उसकी जो बहुत ये अलग मतलब उनकी पहचान है, जबकि बाकी लोग क्या करते हैं, छत को बाहर की तरफ ढलान करते हैं, लेकिन ये है ना वो घरों के भीतर मतलब अपने आंगन की तरफ ढलान करते थे उस छत की, ताकि पानी अंदर आए, मतलब ये उल्टे ही थे कुछ। Drains and clay pipes were instead found in the inner courtyards of the Ur houses and it is thought that house roofs sloped inwards. यानी इसका मतलब ये पता चलता है कि जो घरों की छत थी उसकी ढलान भीतर की ओर थी। ठीक है, अगला, लोग अपने घर का सारा कूड़ा कचरा बुहार कर गलियों में डाल देते थे। ठीक है, जहां वे आने जाने वाले लोगों के पैरों के नीचे आता रहता था। सीधी सी बात हो तो आएगा ही जब आप रास्ते में फेंक रहे हो। तो all their household refuse into the streets to the trodden underfoot. This uh, made street level raise and over time the uh, thresholds of houses had also to be raised so that no mud would flow inside after the rains. तो अब ज़्यादा हो जाएगा तो फिर यही हालत होगी। तो फिर क्या होगा कि इस प्रकार बाहर कूड़ा डालते रहने से गलियों की जो सतह थी ना ऊपर उठ जाती। ठीक है, जिसके कारण कुछ समय बाद में घरों की दहलीजें जो होती है आगे वाली, उनको भी ऊंचा करना पड़ता था। वो कचरा जम जम के जम जम के मतलब इतना हाइट बढ़ जाती है उसकी, ताकि वर्षा के बाद कीचड़ बहकर घरों के भीतर आ ना सके। इसलिए फिर वो क्या कर लेते हैं, उनको ऊपर उठा लेते, क्योंकि गलियां तो भर देते हो, तो गलियों में जब हाइट बढ़ जाएगी तो फिर पानी घर के अंदर आएगा, तो फिर अपने घरों को ऊंचा करते जाते हो। ऐसा नहीं कि उस गंदगी को फेंक दे, नहीं, उसको वहीं जमे रहती और अपने घरों को हाइट बढ़ा लेते। ठीक है, ऐसा खुदाई करने से हमें पता चलता है।
फिर देखते हैं अपन कमरों के अंदर रोशनी की बात करें तो रोशनी खिड़कियों से नहीं आती थी बल्कि उन दरवाज़ों से होकर आती थी जो आंगन में खुला करते थे। आंगन बीच में आंगन खुल जाएगा बीच में तब रोशनी आती थी, कमरों उमरों से कोई रोशनी नहीं आती। यानी कि light came into the rooms not from windows but from doorways opening into the courtyards. जब मतलब बीच में जो आंगन होता है ना, जिसको अपन ऐसा मान लो बीच वाला घर का चौक जो होता है, उसमें उससे आती थी। इससे घरों के परिवारों में गोपनीयता भी बनी रहती थी, मतलब कमरे पैक, बीच वाला रास्ता हुआ तभी से गोपनीयता मतलब थोड़ी इनकी मतलब प्राइवेसी बनी रहती थी कि this would also have given families their privacy, ठीक है। मतलब जैसे सेपरेट कमरे होते थे उनमें इनका जो भी वो ससुर बहू जो भी होता है उनका वो सेपरेट प्राइवेसी बनी रहती, ठीक है, ये भी है। अगला, उर के नगरवासियों के लिए एक कब्रिस्तान था, एक ही कब्रिस्तान था। There was a town cemetery at Ur in which the गाव graves of royalty and commoners have been found, uh, but a few individuals the flowers of ordinary houses. ऐसा भी मिला है कि वैसे तो एक कब्रिस्तान होता था जिसमें शासकों तथा जनसाधारण की समाधियाँ मतलब मिली है, लेकिन कुछ लोग साधारण घरों के जो फर्श होते हैं ना नीचे फर्श, उसके नीचे भी दफनाए हुए पाए गए। अपने घरों में जैसे कोई हो गया तो उसको अपने घर में ही दफना देते थे, ऐसा भी वहाँ पर खुदाई करने से पता चला है। हालांकि वैसे एक कब्रिस्तान था जिनमें साधारण लोग और शासकों वहाँ पर भी मिली है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी मिले हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपको साथ में वेरी इंपॉर्टेंट था, question number thirty two. I think easy है तो ऐसे ही याद हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, तैंतीसवां, समाज का कौन सा वर्ग नगरों में बसना पसंद करता था? ये वेरी इंपॉर्टेंट है। Which group of the society preferred, prefer to settle in the city. सीधी सी बात है, जो पैसे वाला होगा, जो हाई वर्ग का होगा, वही सिटी में रहना पसंद करेगा, क्योंकि बेसिकली उसको खेती बाड़ी करनी नहीं है और वगैरह फैसिलिटीज़। तो समाज का सम्राट या उच्च वर्ग नगरों में बसना पसंद करता था। Ruling elite group of the society preferred to settle in the cities. One marks में वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब मैंने एक एक लाइन जितने क्वेश्चन बन सकते हैं पूरे खोद खोद के बनाए, ठीक है। ये था आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। अब देखते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, मेसोपोटामिया में प्रचलित शकुन अपशकुन की चर्चा कीजिए। वहाँ पर यह भी चलता था कि ये ये शुभ है या शुभ है, ठीक है। Discuss about omen tablets in Mesopotamia, ठीक है। तो क्या क्या देखें कि उर में पाई गई शकुन अपशकुन संबंधी बातें पट्टिकाओं पर लिखी मिली हैं, जैसे घर की दहली ऊंची उठी हो तो वह धन दौलत लाती है, सामने का दरवाज़ा अगर किसी दूसरे के घर की ओर न खुले तो वह सौभाग्य प्रदान करता है। इस तरीके के मतलब टोटके वो भी जानते थे। Recorded in omen tablet at Ur, a raised threshold, uh, threshold brought wealth, a front door that die, uh, sorry did not open, यानी कि the front uh, door that did not open तो toward another house was lucky, but if the main wooden door of a house opened outwards तो the wife would be a Torment to her husband, बताओ ऐसे अंधविश्वास थे। यानी कि इन्होंने ये कहा कि लेकिन अगर घर का लकड़ी का जो मुख्य दरवाज़ा है वो बाहर की ओर खुले तो पत्नी अपने पति के लिए यंत्रणा का कारण बनेगी, ठीक है, मतलब टॉर-, टॉर्मेंट का कारण बनेगी। इस तरीके से मतलब ये सिंपल सिंपल सी बातें थी इनकी। कुछ टोटके ये भी जानते थे, अपने कह दिया कि घर की दहलीज ऊंची रखनी चाहिए, तो ऊंची अपने आप रखोगे, जब कचरा साइड में जम गया तो पानी आएगा अंदर भरना, ठीक है। और सामने का दरवाज़ा अगर किसी दूसरे घर के सामने नहीं खुले तो वह सौभाग्य है, अच्छी बात है, मतलब घर के सामने का दरवाज़ा खुलना ही नहीं चाहिए। तो मेनली इससे ये हमें मतलब पता चलता है कि पहले के लोग जो टोटके करते थे ना, जैसे ये वाली बात है ना कि किसी घर के दूसरे घर के मतलब सामने आमने सामने के दरवाजे ना खुले, जैसे ऐसा मान लो कि जैसे किसी घर का गेट है खुला तो सामने वाले का गेट ना खुले, आमने सामने गेट से गेट नहीं होना चाहिए। इसे ये कुल मिला के कहने का मतलब ये सेंस निकलता है उनकी बातों से कि वो प्राइवेसी चाहते थे कि जैसे सामने वाले घर में कोई बड़े बुजुर्ग या जो भी रहे वो इनकी कोई बेटी बहू सास को मतलब ऐसा ना हो फील हो, वो सब बातें हैं। कुल कुल मिला के प्राइवेसी चीज़ निकल के आती है। लेकिन हालांकि आपसे ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, आपको तो ये बताना है कि क्या मतलब कौन कौन से टोटके करते, तो दो तीन आपको ये लिखना है, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 34। अब लेते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 35, शाही राजधानी के रूप में मारी शहर की चर्चा करो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और मारी शहर से मैंने 3-4 क्वेश्चन बनाए डीपली, क्योंकि बहुत रिपीट क्वेश्चन है ये। मारी शहर से क्वेश्चन बहुत पूछे गए हैं। तो discuss the city of Mari as the royal capital. तो 2000 ईसा पूर्व के बाद मारी नगर शाही राजधानी के रूप में खूब फला फूला। After 2000 BC the royal capital of Mari flourished. Mari stand much further upstream on the Phraats, ठीक है। मारी नगर फरात नदी की उर्दू धारा पर स्थित है। ये भी पूछा जा सकता है कि वो फरात के कैसा था, तो वो अपस्ट्रीम था, यानी कि उर्दू धारा पर स्थित था। मारी मतलब जो फरात नदी थी उसकी जो धारा जहाँ बहती थी उधर, वहाँ पर ये मारी नगर बसा हुआ था, मतलब ऐसा मान लो नदी के पास में। और मारी राज्य में वैसे तो किसान और पशुपालक पशुचारक दोनों ही तरह के लोग होते थे, लेकिन उस प्रदेश का अधिकांश भाग भेड़ बकरी चराने के लिए ही काम में लिया जाता था। मारी वाला जगह है ना, वैसे तो किसान वहाँ के तो दोनों काम करते थे, लेकिन मारी में ओनली फॉर भेड़ बकरी चराने के लिए लोग जाते थे, ठीक है। यानी कि some communities in the kingdom of Mari had both farmers and pastoralist, but most of its territory was used for pasturing sheep and goats, ठीक है, वही था। और अगला फिर एक खास बात और लिखना चाहो इसकी तो लिख देना कि मारी के राजा है ना वो एमोराइट समुदाय के थे। ये जैसे समुदाय समुदाय होता है ना अलग अलग, वैसे एमोराइट समुदाय था, सीधा रटना इसको। The kings of Mari were Amorites whose dress different from that of the original inhabitants and who respected not only the gods of Mesopotamia but also raised a temple at Mari of uh, डैगन, ठीक है, यानी कि मारी के राजा एरोमाइट समुदाय के तो थे ही थे, उनकी पोशाक वहाँ के मूल निवासियों से भिन्न होती थी और उन्होंने मेसोपोटामिया के देवी देवताओं का आदर नहीं, आदर ही नहीं किया, बल्कि स्टेपी क्षेत्र के देवता है ना डेगन, उनके लिए भी मारी नगर में एक मंदिर बनवाया। इसका मतलब है कि उन्होंने दोनों की रिस्पेक्ट करी। लेकिन अब एक ध्यान रखना, अब ये आप यहाँ सोचोगे कि मारी नगर के लोग जो होते थे वो एरामाइक समुदाय के थे और वहाँ की पोशाक बिल्कुल डिफरेंट थी। इसीलिए एक क्वेश्चन लेंगे अभी, अभी अपन आगे कि ये जो पूरा मेसोपोटामिया है ये बहुत अलग अलग तरह की सभ्यताओं, कल्चर और सोसाइटी का मिश्रण है, एक मतलब मिक्सअप है, एक तरीके से मिक्सर है। ये क्वेश्चन अपन यहीं से शुरू हो जाता है ये, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट तरह के लोग वहाँ पर आके बस गए। जैसे गडरिया वगैरह होते हैं ना, जो भैंस गाय या पशुओं को चराते हैं, वो वहीं पर रहने लग गए, फिर वहीं बस गए, जबकि वो सिर्फ चराने के लिए आए थे, लेकिन फिर वो वहीं बस गए। तो अलग अलग तरह के कल्चर वहाँ पर आके बस गया, वो अपन अभी आगे बात करेंगे। अब लेते हैं क्वेश्चन थर्टी सिक्स, मारी नगर के पशुचारकों की स्थिति पर प्रकाश डालिए। इसका मतलब ये है कि जो वहाँ पर पशुचारक थे, यानी कि वो पोस्टलेट्स जो थे या हेडर्स, हेडर्स जो थे, वो कैसे क्या मतलब रहते थे, कैसे पशु चराते थे वो सब। तो पशुचारकों को जब अनाज, धातु के औजार आदि की ज़रूरत पड़ती थी, तब वे अपने पशुओं तथा पनीर, उनके पनीर, चमड़ा, मतलब पनीर जो दूध से बनता है, चमड़ा व मांस आदि के बदले में ये चीज़ें प्राप्त करते थे, ठीक है, क्योंकि पैसा तो उनके पास होता नहीं था, तो वो पनीर के लिए दे देते, चमड़ा दे देते, मांस दे देते, इन सब के लिए फिर उनको बदले में चीज़ें मिल जाती। तो herders need to exchange young animals, cheese, leather and meat in return for grain, metal, tools etcetera. उनके बदले में चीज़ें मिल जाती, मतलब गेहूँ वगैरह जो भी उनको खाने की चीज़ें होती थी। और जो बाड़ा होता था ना, जहाँ पर पशुओं को रखा जाता था, तो बाड़े में रखे जाने वाले पशुओं के गोबर से बनी खाद भी किसानों के लिए बहुत उपयोगी होती थी। फिर भी किसानों तथा गडरियों के बीच में कई झगड़े हो जाते थे, ठीक है। तो मेटल्स टूल एक हो गया। And the manure of a pen flock is also of great use of use to a farmer, yet at the same time there may be conflict. फिर भी बीच में झगड़े थोड़े हो जाते थे, क्यों होते थे ये भी अपन क्वेश्चन अभी लेंगे। अब मेरी बात सुनना, मैंने मारी के वैसे तीन से चार क्वेश्चन बनाए मारी शहर के, मारी सिटी के, लेकिन अगर आपको एक ही बार में मारी सिटी के बारे में पूछे और वो पाँच नंबर में पूछ ले, तो इन सभी क्वेश्चन को आपको मर्ज कर देना है। इस बात को फिर सुन लो, अगर एक साथ फाइव टू सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है तो इन सभी आंसर को एक साथ लिख देना, आपके पाँच से छः नंबर हो जाएंगे। लेकिन बेसिकली इसमें छोटे क्वेश्चन पूछे गए, इसलिए मैंने जानबूझ के टुकड़ों में इसके क्वेश्चन बनाए हैं, ठीक है। मेरी बात पूरी समझ गए होंगे आप। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन लेते हैं कि मारी राज्य में किसानों तथा गडरियों के बीच, अभी मैंने ऊपर बात की झगड़े हो जाते थे, तो झगड़े होने के क्या कारण थे? Discuss the reason for the quarrels between the farmers and the shepherds in in the Mari kingdom, ठीक है। तो आपको वापस देखो, आंसर हमेशा मैं सीधा लिखता हूँ, आपको ऐसा लिखना है कि मारी राज्य के किसानों तथा गडरियों के बीच झगड़े होने के कारण निम्नलिखित है, ठीक है, यानी reason for the quarrels between the farmers and shepherds in the Mari kingdom are following. First है कि गडरिये कई बार अपनी भेड़ बकरियों को पानी पिलाने के लिए बोए हुए खेतों से गुजार कर ले जाते थे, जिससे किसान की फसल को नुकसान पहुंचता था। ये बड़ा कारण था एक तो। The shepherds may take his flock to water across a sown field to the ruin of the crop, sorry ruin of the crop. R U I ruin का मतलब नुकसान होना, फसल खत्म हो जाना। और सीधी सी बात है, फिर भेड़ बकरियां इधर उधर चली जाती होगी और फसल को नुकसान होता होगा, ये कारण था एक तो। सेकंड, ये गडरिए खानाबदोश होते थे, ठीक है, और कई बार किसानों के गांव पर हमलावर, मतलब ये बाहर के आए हुए हैं, एक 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 जाति है खानाबदोश, ठीक है, तो ये बाहर कई बार किसानों के गांव पर क्या करते थे, हमलावर हो जाते थे, उन हमला कर उनका इकट्ठा जो किया हुआ माल था वो लूट लेते थे। यानी कि herdsman being mobile can raid agricultural villages and seize their stored goods, ये ये भी एक कारण था। तीसरा कारण था कि दूसरी तरफ कई बार ऐसा भी होता था कि बस्तियों में रहने वाले लोग भी इन पशुचारकों का रास्ता रोक देते थे और उन्हें अपने पशुओं को नदी नहर तक नहीं जाने देते थे। इस इसमें भी फिर उनके आपस में झगड़े हो जाते थे। For their part settled groups may deny pastoralist access to river and canal water along a certain set of paths. ये भी तीन बड़े कारण थे और I think तीनों कारण आपको मेरे साथ के साथ याद होंगे, बहुत ईजी है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, मेसोपोटामिया का समाज और वहाँ की संस्कृति भिन्न भिन्न समुदायों के लोगों और संस्कृतियों का मिश्रण था, स्पष्ट कीजिए। मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये खानाबदोश लोग थे, ये भी क्या करते हैं, गडरिए थे, शेपर्ड थे, लेकिन ये यहीं पर पशुओं को चराने के बाद में क्या करते, दादागिरी करके यहीं पर बस गए। और जब ये यहाँ बस गए, मेसोपोटामिया के अंदर आके बस गए, तो ऑलरेडी यहाँ पर जो संस्कृति कल्चर थे उसमें मिक्स हो गया आपस में, ठीक है। ये सब बहुत कारण है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है थर्टी एट, वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना इसको। The society and culture of Mesopotamia was a mixture of people and cultures from different communities, explain. Answer देखते हैं कि मेसोपोटामिया के कृषि से समृद्ध हुए मुख्य भूमि प्रदेश में यायावर समुदायों के झुंड के झुंड, यायावर का मतलब बहुत सारे समुदायों के झुंड के झुंड पश्चिमी मरुस्थल से आते रहते थे, ठीक है। Mesopotamian nomadic community of the western desert filtered into into the prosperous agricultural heartland, ठीक है। अब होगा क्या कि ये गडरिए गर्मियों में अपने साथ इस उपजाऊ क्षेत्र में बोए हुए खेतों में अपनी भेड़ बकरियां ले आते थे। अब गर्मी में क्या होता है कि गर्मी में फसल कट जाती है, तो उसके बाद में जो पीछे घास वगैरह होती है ना फसल के बाद में, तो ये अपने गडरिए वहाँ पर पशुओं को चराते थे, ठीक है। तो मतलब कि shepherds would bring their flocks into the sown area in the summer, गर्मी में, फिर क्या करते थे कि भेड़ बकरियाँ ले आते थे और ये समूह गर्मी में, और फिर ये गडरिये समूह फसल काटने वाले मजदूरों अथवा भाड़े के सैनिकों के रूप में आते थे और समृद्ध होकर यहीं बस जाते थे। अब देखो होगा क्या, वहाँ के किसान भी उस टाइम में राजी हो गए, वो सोचे यार बढ़िया ये सस्ते में अपन को लेबर मिल जाती है, काम करवा लेते हैं। लेकिन उनको ये नहीं पता चला कि धीरे धीरे अपना अधिकार जमा रहे हैं और फिर वहीं बस के गए भी नहीं। यानी कि ये क्या करते थे, such group would come in as herders, harvest labourers और hired soldiers, occasionally became prosperous and settle down. फिर वहीं बस गए और a few gain the power to establish their own rule. और कुछ तो इतने भी खतरनाक निकले कि उनमें से कुछ ने तो अपना खुद का शासन रूल, खुद का शासन स्थापित करने की शक्ति भी प्राप्त कर ली, इतनी दादागिरी करी और वहीं पर राजपाट जमा लिया, क्योंकि ज़्यादा संख्या में हो गए होंगे और फिर सीधी सी बात जम गए वहीं पर, ठीक है। और ये खानाबदोश लोग अक्कदी, एरोमाइट, असीरिया और आर्मीनियन जाति के थे, ठीक है। मतलब ये खानाबदोश लोग थे, एक बाहर से आए हुए लोग थे। तो ये क्या है कि ये भी डिफरेंट डिफरेंट जगहों से आए हुए थे, ठीक है। उनको इकट्ठा खानाबदोश बोल दिया जाता था, लेकिन वे ये भी अलग अलग थे। अक्कदी थे, कुछ एरोमाइट थे, कुछ असीरियाई थे, कुछ आर आर्मीनियन जाति के थे। तो चार जातियाँ फिर आके यहाँ बस गई, तो ऑटोमेटिक तो मिश्रण तो होना ही था, मिक्सचर तो होना ही था। These included the Akkadians, Amorites, Assyrians and Armenian, ठीक है। ध्यान रखना इंग्लिश के अंदर ये एम्ब्रोराइट ही रहेगा, वैसे हिंदी में एरोमाइट है, ठीक है। तो इंग्लिश की स्पेलिंग थोड़ी वो दोनों सेम रहेगी, ये मत सोचना कि ये गलत है, सही है वो। The kings of Mari were, वो था वापस एमोराइट्स, यानी कि जो यहाँ का राजा था ना मारी का, मारी के राजा थे एमोराइट समुदाय के थे, ठीक है, एमोराइट समुदाय के थे। उनकी पोशाक वहाँ के मूल निवासियों से भिन्न होती थी, ये अपन अभी पीछे पढ़ लिया, लेकिन वापस इस आंसर में लिखना पड़ेगा। Whose dress different from that of the original inhabitants. फिर और क्या था, और उन्होंने मेसोपोटामिया के देवी देवताओं का आदर ही नहीं किया, बल्कि स्टेपी क्षेत्र के देवता डेगन के लिए मारी क्षेत्र में एक मंदिर भी बनवाया, ठीक है। And who respected not only the gods of Mesopotamia but also raised a temple at Mari for Dagan god of the steppe. और इसका मतलब ये कि उन्होंने भी अपने भी उनका भगवान का बनाया, तो कल्चर तो ऑटोमेटिक फिर चेंज हो गया। वैसे सीधी सी बात है, मंदिर का कल्चर अलग है, मस्जिद का कल्चर अलग है, इन सब के मतलब थोड़े से मतलब अलग होते हैं, बाकी है तो सभी अपने अपने भगवानों के ही, ठीक है, लेकिन वो चीज़ थी। इस प्रकार मेसोपोटामिया का समाज और वहाँ की संस्कृति भिन्न भिन्न समुदायों और लोगों का मिश्रण था। Thus the society and culture of Mesopotamia was a mixture of people and culture, ये आप कह सकते हैं। तो तीन चार बढ़िया एग्जाम्पल अपन दे दिए, तो ये आंसर हो गया अपना कंप्लीट थर्टी एट। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये है कि जिमरीलिम का माही मारी में स्थित एक राजमहल था, जिब्री जिमरीलिम, जिमरीलिम, ठीक है, the palace at Mari of king Zimri-Lim, ठीक है। उस जिमरीलिम एक राजा है तो उसका एक राजमहल था, मतलब शाही पैलेस था।
उसके बारे में क्या क्या आपको एग्जाम में लिखना है, क्या आएगा, तो कुछ भी आ सकता है। तो उसका आंसर अपन क्या लिखेंगे कि मारी का विशाल राजमहल वहाँ के शाही परिवार का निवास स्थान तो था ही था, साथ ही वे प्रशासन और उत्पादन, विशेष रूप से कीमती धातुओं के आभूषण के निर्माण का मुख्य केंद्र भी था। ठीक है, यानी कि the great palace of Mari was the residence of the royal family, the hub of administration and a place of production, specially of provision sorry precious metal ornaments. ठीक है, उनका विशेष केंद्र था ये। अपने समय में वो इतना अधिक प्रसिद्ध था कि उसे देखने के लिए ही उत्तरी सीरिया का एक छोटा राजा आया और वे अपने साथ मारी के राजा जिमरिलिम जो था ना, उनके नाम उसके एक अन्य राजा का परिचय पत्र लेकर वहाँ आया था। बताओ, इतना फेमस था, लोग देखने के लिए राजा वहाँ आया करते थे। ठीक है, तो it was so famous in the in its time that a minor king came from North Syria just to see it, carrying with him a letter of introduction from a royal friend of the king of Mari Zimrilim. ठीक है, मतलब लोग ऐसे दूसरों के आइडेंटिटी कार्ड ले लेके भी वहाँ पहुँचते थे, इतना वो फेमस था, लोग देखने की मतलब एक चाह थी। ठीक है, दैनिक सूचियों से पता चलता है कि राजा के भोजन की मेज पर हर रोज भारी मात्रा में खाद्य पदार्थ पेश किए जाते थे। क्या क्या कि आटा रोटी, आटा रोटी होती थी ना, वो आटा की रोटी, मांस, मछली, फल, मदिरा और बियर, शानदार लवाजमा लगाया जाता था राजा के। यानी कि daily list reveal that huge quantity of food were presented each day for the king's table. Flour, bread, meat, fish, वो मीट का लेना उसको है ना, टी है वो, fish, fruit, beer and wine. ये इस तरीके से राजा की वो कुर्सी सजाई जाती थी, क्योंकि वैसे भी शाही पैलेस है। ठीक है, और राजमहल का सिर्फ एक ही प्रवेश द्वार था। ठीक है, the palace had only one entrance, जो उत्तर की ओर बना हुआ था। उसके विशाल खुले प्रांगण सुंदर पत्थरों से जुड़े हुए थे। ठीक है, the large open courtyard such were beautifully paved. राजा विदेशी अतिथियों और अपने प्रमुख लोगों से अलग कमरे में मिलता था, उनका सेपरेट एक रूम होता था। The king would have received foreign dignitaries and his own people in a room with wall paintings, मतलब जिसमें बहुत ही शानदार जो भित्ति चित्र, मतलब जो दीवारों पर शानदार ड्राइंग बनाई होती थी, और भित्ति चित्रों को देखकर आगंतुक लोग हतप्रभ हो रह जाते थे, मतलब एकदम अचंभे रह जाते थे कि यार ये क्या शानदार पेंटिंग करी हुई दीवारों पर। ठीक है, भित्ति चित्र का मतलब दीवारों पर पेंटिंग जो की जाती है, वॉल पेंटिंग। ठीक है, तो with wall paintings that would have a The visitors. The place was a sprawling structure with 260 rooms and covered an area of 2.4 hectares. मतलब राजमहल 2.4 हेक्टर के क्षेत्र में स्थित एक अत्यंत विशाल भवन था। बताओ 260 कमरे उसमें बने हुए थे। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 39 अपना कंप्लीट। अब लेते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्ड, फोर्टी, चालीसवां, मारी नगर का व्यापारिक महत्व क्या था, इसकी चर्चा करें। Discuss what was the commercial importance of Mari city या फिर मारी नगर। ठीक है, तो व्यापारिक महत्व इसका क्या था कि मारी नगर एक अत्यंत महत्वपूर्ण व्यापारिक स्थल पर स्थित था, जहां से होकर लकड़ी, तांबा, रांगा, तेल, मदिरा और अन्य कई किस्मों का माल नावों के जरिए फरात नदी के रास्ते दक्षिण और तुर्की, सीरिया और लेबनान के ऊंचे इलाकों के बीच लाया ले जाया जाता था। देखो सीधी सी बात, अपन बात करें व्यापारी तो बिजनेस कैसा था, क्यों था ये इतना इंपॉर्टेंट, तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर क्या होता था, बहुत ज़्यादा तांबा, ये सब मदिरा, तेल, ये सब जाते थे, तो ऑटोमेटिक बिजनेस बढ़ गया, तो मतलब ईजिली याद हो जाएगा आपको। Located on the Phraats in a prime position, अपन बात कर रहे हैं फरात्स का मतलब यहाँ पर मारी में ही था, तो इसलिए मैंने ब्रैकेट मारी भी लिख दिया है। Prime position for trade in copper, wood, tin, oil, wine and various other goods that were carried in boats along the Phraats between the south and the mineral rich up, upland of Turkey, Syria and Lebanon. ठीक है, वहाँ तक ही इसका सामान ले जाया जाता था। इसका मतलब बहुत बढ़िया बिजनेस चलता था, इसलिए क्योंकि जब जहाँ पर जो मेटल्स या फिर जो मिनरल्स या खनिज मिलते हैं, सीधी सी बात तो फिर वहीं पर व्यापारिक दृष्टि से या फिर कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस उसका बढ़ जाता है। ठीक है, दूसरा और क्या खास बात है यहाँ पर कि यहाँ दक्षिणी नगरों को घिसाई पिसाई के पत्थर, चक्कियाँ, लकड़ी और शराब तथा तेल के पीपे ले जाने वाले जलपोत मारी में ही रुका करते थे। जब वहाँ रुकेंगे तो फिर सीधी सी बात है, क्योंकि वो शहर ऐसा ही था तो इसके फिर इंपॉर्टेंस बढ़ गया। यानी कि boats carrying grinding stones, wood and wine and oil, oil jars would stop at Mari on their way to the southern cities. फिर देखते हैं मारी के अधिकारी जलपोत पर जाया करते थे, उस पर लदे हुए सामान की जांच करते थे और उसे आगे बढ़ने की इजाज़त देने से पहले उसमें लदे माल की कीमत का लगभग 10% प्रभार वसूल करते थे। इसलिए बड़ी चीज़ है भाई, है ना, यानी कि टैक्स भी मिलता था इनको वहाँ पर। तो officer of this town would go abroad in inspect the cargo and charge of about one tenth the value of the goods before allowing the boat to continue downstream. ठीक है, इसके बाद में क्या होता था कि जो एक विशेष किस्म की नौकाओं में आता था, जो जो है यहाँ पर, ठीक है, जो होता है ना गेहूँ जो वाला, वो जो, ये दो मात्रा है इसके अंदर, एक ही मात्रा लिख दी मैंने, दो मात्रा लगाना, यानी कि बारले, ठीक है, जो का मतलब barley came in special grain boats, ठीक है, ये ध्यान रखना क्योंकि उसमें शराब बनती थी ना, इसलिए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कुछ पट्टिकाओं में साइप्रस के द्वीप अलाशिया से आने वाले तांबे का उल्लेख भी मिला है, ठीक है। इनके most important tablets refers to copper from Alasia, the island of Cyprus बोल दो चाहे सिप्रस बोल दो, ठीक है। Known for its copper and tin was also an item of trade, ठीक है। ये द्वीप उन दिनों तांबे तथा टिन के व्यापार के लिए मशहूर था। लेकिन एक दिक्कत ये भी है, वैसे तो तांबे और टिन के लिए फेमस था, लेकिन ऐसा नहीं सिर्फ तांबा और टिन ही होता था, परंतु यहाँ रांगे का व्यापार भी होता था। अब क्या कारण है रांगे के व्यापार होने का? क्योंकि इस प्रकार यद्यपि मारी राज्य सैनिक दृष्टि से, अच्छा हाँ, क्योंकि वहाँ पर देखो ये है ना, रांगे तामिन सब मिलते हैं, हथियार वेपन्स बनाए जाते थे, इसलिए यानी कि as bronze was the main industrial material for tools and weapons, this trade was of great importance, ठीक है, इस तरीके से। परंतु यहाँ रांगे का व्यापार होता था। इस प्रकार यद्यपि मारी राज्य की दृष्टि उतनी सैनिक दृष्टि से उतना मजबूत नहीं था, लेकिन व्यापार दृष्टि से ये बहुत समृद्धि के मामले में अद्वितीय था, ठीक है। तो thus although the kingdom of Mari was not military militarily strong, it was exceptionally prosperous, लेकिन बाकी सब ये बहुत अद्वितीय था। तो इस तरीके से बहुत ही शानदार सा चालीसवें क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो गया। फिर लेते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 41, ये कि मेसोपोटामिया के जो नगर हैं उनकी खुदाई के फलस्वरूप मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में क्या जानकारी मिली। जैसे अपन ने उरू मारी वगैरह की बातें करी, वैसे मेसोपोटामिया के और भी जो नगर हैं, ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि उनसे हमें क्या जानकारी मिलती है। तो देखो यह जानकारी मिलती है कि मेसोपोटामिया का प्राचीन प्रसिद्ध एक छोटा सा कस्बा था, उसका नाम था अबू सलाबिक। ध्यान रखना, अलग से याद याद कर लेना, ये छोटा सा कस्बा है, एक टाउन है अबू सला सलाबिक। अलग से वन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, जो 2500 ईसा पूर्व में लगभग 10 हेक्टेयर ज़मीन पर बसा हुआ था और इसकी आबादी थी 10,000 से भी कम थी। मतलब कि क्वेश्चन ये है कि what information about the Mesopotamian civilization it obtained as a result of the excavation of Mesopotamian cities, Mesopotamian cities, ठीक है। तो आंसर क्या लिखना है कि the ancient famous small town of Mesopotamia is Abu Salabikh. ध्यान रखना, अबाउट टेन हेक्टर्स इन एरिया, इसका एरिया था दस हेक्टर और लगभग पच्चीस सौ बीसी के टाइम की बात है, with a population less than ten thousand, दस हेक्टर में था दस हज़ार से कम इसकी पॉपुलेशन थी। वेरी इंपॉर्टेंट है, अलग से आ सकता है कि अबू सलाबिक क्या था, तो एक प्राचीन छोटा सा कस्बा था मेसोपोटामिया का और पच्चीस सौ ईसा पूर्व लगभग ये मिला था, ज़मीन बसा हुआ था।
ठीक है, खुदाई करने से पता चलता है। दस हेक्टेयर इसका एरिया है और दस हज़ार से कम पॉपुलेशन है, ठीक है। और इसकी दीवारों की जो रूपरेखा है उसको ऊपरी सतहों को सर्वप्रथम खरोंच कर निकाला गया था। कैसे पता चला, कैसे निकला था ये? तो ऊपर जो दीवारें होती है ना उसको ऐसे खरोंच कर निकाला गया था। The outlines walls were at first tracked by scraping surface है, जो बीच में ऑफ लिखा हुआ है ना, स्क्रैपिंग है, जस्ट ऊपर ऑफ है, तो आउटलाइंस ऑफ वॉल्स है, वो, वो आउटलाइंस के बाद में बीच में आ जाएगा ऑफ, तो स्पेस कम था, बाद में लिखा था, आप एडजस्ट कर लेना, ठीक है। इस प्रक्रिया में टीले की ऊपरी सतह, टीला लिखा हुआ है भाई, है ना, अगर टॉल लिख दिया मैंने मिस्टेक हो गई तो इसको टीले कर लेना, टीले, टीला होता है ना, हाइट वाला जो टीला होता है, ज़मीन की मिट्टी ऊपर उठी हुई वो टीला। तो इस प्रक्रिया में टीले की जो ऊपरी सतह होती थी ना, उसको किसी बेलचे, फावड़े या अन्य प्रकार के औजार के धारदार चौड़े सिरे से कुछ किलोमीटर तक खरोंचा जाता था, ठीक है। This involves scraping off the top few millimetres of the mound with the sharp and wide end of the shovel और अदर टूल, वो S H O W V E L है, ठीक है। इस तरीके से खरोंच कर निकाल लिया जाता था। फिर थोड़े से घरों की खोज की गई, उन्हें खोद कर निकाला गया, ठीक है। मतलब कुछ थोड़े से घरों की खोज भी की गई और कुछ को खोद कर निकाल लिया। तो a few houses that were discovered were excavated. पुरातत्वविदों ने पौधों और पशुओं की अनेक प्रजातियों का पता लगाया, ठीक है। द आर्कियोलॉजिस्ट आइडेंटिफाइड, वो स्पेलिंग ठीक कर लेना, many species of plants and animals and found large quantities of charred fish bones that had been swept out onto the streets. Plant seeds and fiber remained after dug cake, cakes had been burned as fuel and thus kitchens were identified. इतनी सारी चीज़ें, मतलब जो पुरातत्वविद थे, जो मतलब आर्कियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने पौधों और पशुओं की अनेक प्रजातियों का पता लगाया। उनमें बड़ी मात्रा में जली हुई मछलियों की जो हड्डियां भी मिली, उनको बुहार कर गलियों में डाल दी गई थी। फिर वहाँ गोबर के उपलों के जले हुए ईंधन में से भी निकलने वाले निकले हुए पौधों के बीज और रेशे मिले थे। इससे इस स्थान पर रसोई घर होने का भी पता चला है, ठीक है। मतलब ऐसा लगता है कि भाई, क्योंकि वो जो एज इट इज़ जो थे ना वहाँ के जो घर, वो जैसा कि जैसे ही निकल गए थे। साइड में जो गलियाँ होती है उनमें कचरा फेंका गया तो वो भी सूखा कचरा मिल गया जब दीवारें दीवारों के पास में डाला हुआ था तो, और किचन का भी पता चल गया। तो मतलब ऐसा एज इट इज़ उसको खरोंच खरोंच के जैसा था वैसा के वैसा बिल्कुल अदर का अदर ही निकाल लिया था, इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट है, archaeologist conclude that pigs must have roamed freely here as in any other Mesopotamian town. मतलब जो सुअर होता है, मेसोपोटामियाई नगर की तरह यहाँ भी सुअर छुट्टे घुमा करते थे, मतलब बिना बांधे बिना बांधे वो खुले घुमा करते थे। वस्तुतः एक घर में तो आंगन के नीचे जहाँ किसी मृतक को दफनाया गया था, सुअर की कुछ हड्डियों के अवशेष भी मिले हैं।
ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा है कि सूर को भी शायद किसी के बॉडी के साथ में दफनाया गया है, ऐसा भी वहाँ पर मिला है। यानी in fact one house burial contains some pig bones, the dead person must have been given some pork for his nourishment in the after life. यानी कि ऐसा प्रतीत होता है कि व्यक्ति के मरणोपरांत जीवन में खाने के लिए सूअर का कुछ मांस रखा गया था, ऐसा लगता है। हाँ, पूरे सूअर को तो नहीं, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे कि वो मर गया इंसान तो कि वो मतलब ऐसी कोई परंपरा होती होगी कि उस बॉडी के पास में सूअर का मांस रख दिया हो, तो इस वजह से अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि थोड़ी बहुत हड्डियाँ मिली है। इसका मतलब ये है कि पूरा वो सूअर नहीं होगा, सूअर को कुछ खाने के लिए मांस उस बॉडी के पास में रखा हुआ था, ठीक है। और जो कमरे होते थे वो बिना किसी छत के खुले आकाश के नीचे होते थे, मतलब कमरे ऊपर से खुले होते थे। तो rooms in a house were roofed and which were open to the sky, ये वहाँ की खास बात थी। जब सिर्फ मेसोपोटामिया के आपसे पूछे कि मेसोपोटामिया की खुदाई करने से हमें क्या क्या मिला है, तो उसका आपको ये आंसर लिखना है। बाकी मारी शहर की पूछे तो मारी शहर का मैंने आपको बताया वो अलग से लिखना है, ये चीज़ है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब देखते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 42 कि मेसोपोटामिया संस्कृति में शहरों का महत्व क्या था, उसका वर्णन करना है। और या फिर यही क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि गिलगमेश महाकाव्य से मेसोपोटामिया की संस्कृति में शहरों के महत्व के बारे में क्या जानकारी मिलती है। Describe the importance of cities in Mesopotamian culture, या फिर what does the epic of Gilgamesh reveal about the importance of cities in Mesopotamian culture. ध्यान रखना दोनों क्वेश्चन एक ही है, गिलगमेश के नाम से आता है तो भी आंसर ध्यान रखना, और मेसोपोटामिया सिर्फ संस्कृति के बारे में पूछे तो भी आंसर यही हो जाएगा, ठीक है। तो मेसोपोटामिया वासी शहरी जीवन को महत्व देते थे, Mesopotamians valued city life in city life, ठीक है। और फिर क्या करते थे, जहाँ अनेक समुदायों और संस्कृतियों के लोग साथ साथ रहा करते थे, ठीक है, यानी कि in which people of many communities and cultures lived side by side. हाँ, सीधी सी बात है, एक शहर के अंदर तो बहुत सारी कम्युनिटी के लोग रहते हैं, बहुत सारे कल्चर के लोग रहते हैं, बहुत सारे समुदाय के लोग रहते हैं, तो ये वाली चीज़ इसलिए इनको सिटी पसंद थी, ये बात है। और युद्ध में शहरों के नष्ट अगर हो गए तो शहर के शहर नष्ट हो जाते थे लड़ाई झगड़ों में, तो, तो हो जाने के बाद वे अपने काव्यों के जरिए उन्हें याद किया करते थे। भाई जैसे कि यहाँ यह होता था, मतलब लिखा पढ़ी कर करके अपने काव्य कुछ बना लेते, पोइट्री सेक्शन, और उसको फिर याद करते थे, उनके बारे में लिखते हैं उनके बारे में, ठीक है। तो after cities were destroyed in war they recalled them in poetry. Next है, मेसोपोटामिया के लोगों को अपने नगरों पर बहुत गर्व था, ठीक है। The most Poignant reminder to us of the pride Mesopotamians took in their cities comes at the end of the Gilgamesh epic. इस बात का सबसे अधिक मर्मस्पर्शी वर्णन हमें कहाँ मिलता है? मर्मस्पर्शी का मतलब है बहुत ही मतलब एकदम वेरी फेमस मर्मस्पर्शी, जब हमारे समय बिल्कुल दिल को छू जाए वैसा वैसा वर्णन हमें गिलगमेश महाकाव्य में मिलता है। गिलगमेश या फिर गिलगमेश एक ही बात है, गिलगमेश बोलो चाहे वो गिलगमेश महाकाव्य के अंत में मिलता है। और फिर ध्यान रखना गिलगमेश या गिलगमेश महाकाव्य जो हैं, इस गिलगमेश को आपको गिलगमेश अलग से पूछा सकता है कि गिलगमेश महाकाव्य क्या था या इसमें कितनी पट्टिकाएँ थी, ठीक है। तो ध्यान रखना गिलगमेश काव्य महाकाव्य के अंदर बारह पट्टिकाओं पर लिखा गया था ये महाकाव्य, ठीक है, यानी कि which was written on twelve tablets, इसका ध्यान रखना। नेक्स्ट है, गिलगमेश ने एन मरकर के कुछ समय बाद उरुक नगर पर शासन किया था, ठीक है। ये गिलगमेश एक राजा का नाम है, इसका भी ध्यान रखना, उसी के नाम पर ये महाकाव्य बना हुआ है, तो ध्यान रखना। आगे देखते हैं अपन, यानी कि गिलगमेश, वो थोड़ा इंग्लिश वाला एडजस्ट करना, गिल वहाँ लिखा हुआ है, गैमिश नीचे लिखा हुआ है। Gilgamesh is said to have ruled the city of Uruk some time after Enmerkar, ठीक है। वह एक महान योद्धा था जिसने दूर दूर तक के प्रदेशों को अपने अधीन कर लिया था, ठीक है। बहुत बढ़िया स्टोरी सुनने को मिलेगी अब आपको, बहुत प्यारी स्टोरी, ध्यान से सुनना। अपन बात करें गिलगमेश की, तो गिलगमेश ने एन मार्कर के कुछ समय बाद शासन किया था, पहली बात तो महान योद्धा था, ठीक है। एक बार हिंदी बोल दो, स्टोरी पूरी दिमाग में याद हो जाएगी, फिर इंग्लिश बोल देंगे, मज़ा आएगा, बहुत ईजी स्टोरी है। हुआ क्या था, दूर दूर तक प्रदेशों को अपने अधीन कर लिया था, लेकिन एक दिन क्या हुआ कि उस उसे एक बहुत गहरा झटका लगा जब उसका एक वीर मित्र था वो अचानक डेथ हो गई। मतलब बहुत उसका फेवरेट फ्रेंड था, ऐसा मान लो, पक्का बेस्ट फ्रेंड था, लेकिन उसकी मौत हो गई, वीर मित्र अचानक मर गया। तो इससे वो दुखी हो गया और इतना दुख हुआ उसको कि वह अमरत्व की खोज में निकल पड़ा। पूरा राजपाट छोड़ के, अमरत्व का मतलब कि बस मुझे बस अब अमर होना है, इस खोज में निकल पड़ा। तो उसने सागरों महासागरों को पार कर लिया और दुनिया भर का चक्कर लगाया, मगर उसने अपने साहसिक जो ये कार्य उसने किया था उसमें सफलता नहीं मिली और फिर फाइनली हार कर गिलगमेश अपने नगर उरुक लौट आया। वहाँ जब वे अपने आप को सांत्वना देने के लिए शहर की चार दीवारी के पास आगे पीछे चहलकदमी कर रहा था ना, तभी उसकी नज़र पड़ी पक्की ईंटों पर पड़ी जिससे उसकी नींव डाली गई थी, और वह भाव विभोर हो उठा। इस प्रकार उरुक नगर के विशाल प्राचीर पर वापस आकर महाकाव्य की लंबी वीरतापूर्ण और साहस भरी इस कथा का अंत हो गया। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो ये गिलगम गिलगमेश था, ये बहुत बड़ा राजा था, वीर साहसी था, लेकिन ये इसको एक बार बहुत दुख हुआ जब इसका कोई फ्रेंड मर गया था। तो फिर ये क्या करा है, अमरत्व की खोज में चला गया, मुझे अब अमर होना, मरना नहीं है कभी, मर, मरना नहीं, इसकी खोज में चला गया। सब जगह ये भटका फिरा, आखिर में हार थाक कर वापस वहीं आया जहाँ पर ये जन्मा था, अपना राजपाट किया था, और वहीं पर आके फिर ये रुका और फिर देखा जो चार दीवारी बनाई हुई थी ना, जैसे इसके कोई महल वगैरह होंगे, तो उस चार दीवारी को या फिर ऐसा मान लो कि उस वॉल को, दीवारों को देखा जो ईंटों से बनी हुई थी। तो फिर ये भाव विभोर मतलब रोने लग गया कि यार ये, ये मेरे ही बनाए गए हैं, ये तो मेरे अपने हैं, मतलब ऐसा कुछ इसको अपनत्व वापस फील हुआ। और फाइनली इसको ऐसा लगा कि यार जो अपना होता है ना, मतलब वही मन लगता है। लास्ट में वहीं पर आके इसको सांत्वना मिली और कि कुछ भटकने से या कुछ भी नहीं है, जहाँ अपना है बस वहीं अपना अपना तो जो होता है वहीं पर अपना मन लगता है और वहीं पर रहना चाहिए। ये इसकी फाइनली बात है। इस तरीके से एक छोटी सी स्टोरी थी जो पूरी ख़त्म हो गई, अंत हो गया उसका, ठीक है। तो इंग्लिश थोड़ा सा देख लेते हैं। Great hero who subdued people far a wide, he got a shock when his heroic friend died. He then set out to find the secret of immortality, यानी कि अमरत्व का वो चाहता था। तो उसके इस इमॉर्टलिटी के लिए उसने क्या करा, crossing the water that surround the world after a heroic attempt Gilgamesh failed, finally वो हार गया एंड रिटर्न, वापस कहाँ आया, वा, वापस वहीं उरुक आया, रिटर्न टू उरुक। तो देर फिर वहाँ आने के बाद उसने क्या देखा कि there he consoled himself by walking along the city wall back and forth, यानी कि जैसे वो घूम रहा था बैक एंड फोर्थ का मतलब ये चार दीवारी को देखा उसने अपनी ईंटों से बनाई हुई थी, तो थोड़ा मतलब दुख हुआ उसको, रोने लग गया कि यार ये मेरे द्वारा बनाई गई, मैं इतने बड़े प्यारे शहर को छोड़ के चला गया ये सब। To admire the foundation made of fired bricks that he had put into place, ठीक है। और it is on the city wall of Uruk that the long tale of heroism and endeavour fizzles out. इस तरीके से वीरतापूर्ण ये एक जो कहानी थी, एक महाकाव्य था, एपिक था, उसकी स्टोरी खत्म होती। तो ये इजी आंसर लिख देना, ऐसा कैसा कोई बड़ी बात नहीं है। देखो कुल मिला के चैप्टर वैसे याद करने वाला है और इजीली याद हो जाएगा, सीधा सीधा याद कर करके प्रैक्टिस करके टेस्ट दे देना, बस पूरे मार्क्स आ जाएंगे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 43, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पूरे चैप्टर का, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि मेसोपोटामिया की विश्व को क्या then थी, विवेचना कीजिए। व्हाट इज़ द कंट्रीब्यूशन बोल दो चाहे लेगेसी बोल दो of Mesopotamia to the world. Answer होगा कि मेसोपोटामिया दुनिया की सबसे बड़ी देन थी उसकी कालगणना और गणित की विद्वत्तापूर्ण परंपरा, ये बड़ी चीज़ थी। The greatest legacy of Mesopotamia to the world is its scholarly tradition of time reckoning and mathematics, ठीक है, ये उसकी बड़ी देन थी। कैसे क्या था थोड़ा सा लिखना भी पड़ेगा अपन को कि 1800 ईसा पूर्व के आसपास की बात है, कुछ पट्टिकाएं मिली, कुछ टैबलेट्स मिली है जिनमें गुणा और भाग की तालिकाएं, वर्ग तथा वर्गमूल और चक्रवृद्धि ब्याज की सारणियां दी गई हैं।
ठीक है। Dating around 1800 BC are tablets with multiplication and division tables, square and square roots tables and tables of compound interest. वो कंपाउंड इंटरेस्ट स्पेलिंग ठीक है लेना, I N T E R E S T है वो। कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब चक्रवृद्धि ब्याज की सारणियाँ दी गई थी, ठीक है। अब ये सब बातें तो आपको ऐसे याद हो जाएगी, जोड़ बाकी गुणा भाग, ये सब तो ऐसे याद हो जाते हैं, ये सब मिला। अब एक एग्जाम्पल आपको याद करना पड़ेगा, उनमें एक एग्जाम्पल बहुत ही गजब का मिला है कि उसमें दो का वर्गमूल दिया गया था उस टाइम पर, the square root of two was given. और बड़ी बड़ी मज़ेदार बात ये है कि जो अपन अभी जो रूट टू की वैल्यू निकालते हैं या फिर दो का वर्गमूल निकालते हैं, जो एक्यूरेट पूरा सोल्यूशन करके निकालते हैं, उनका भी उस टाइम पर लगभग बिल्कुल मामूली सा डिफरेंट था, बाकी सेम टू सेम था। तो उस टाइम पर इतनी मैथ्स की गणनाएं कर देना बहुत बड़ी बात है उस टाइम पर। अब तो कैलकुलेटर का ज़माना है, कंप्यूटर का ज़माना है, अब तो हर कुछ पॉसिबल है, लेकिन उस टाइम पर सोचो कैसे कि one plus twenty four oblique sixty plus fifty one oblique sixty का स्क्वायर प्लस टेन ऑब्लिक सिक्सटी का क्यूब, इधर ये A A square A A cube ऐसा चल रहा है। मतलब इसको पूरा अगर आप सॉल्व करेंगे, अगर अपने सोल्यूशन करेंगे, हालांकि करना नहीं, टाइम वेस्ट मत कर देना, कहीं काम नहीं आएगा। हल करें तो इसका answer one point four one four two one two nine six आता है, जो उसके जो एक एग्जैक्ट जो आंसर होता है ना अभी का अपना जो आंसर रूट टू रूट दो का स्क्वायर, वो one point four one four two one three five six से थोड़ा सा ही भिन्न है। देख लो, बोले one point four one four two तो सेम ही है, वन भी सेम है, वहाँ टू की जगह थ्री है, नाइन की जगह फाइव है, मतलब इतना अप्रोक्स आना बहुत बड़ी बात है। The square root of two was given as one plus twenty four oblique sixty plus fifty one oblique sixty का स्क्वायर प्लस टेन ऑब्लिक सिक्सटी का क्यूब करना, उसको सिक्सटी का वापस स्क्वायर लिख दिया मैंने, क्यूब है वो। The answer is one point four one four two one two nine six, only slightly different from the correct answer one point four one four two one three five six, मामूली सा चेंज था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की परिक्रमा के अनुसार एक पूरे वर्ष का बारह महीनों में विभाजन, ठीक है, और एक महीने का चार हफ्तों में विभाजन, और एक दिन का चौबीस घंटों में और एक घंटे का साठ मिनट में विभाजन, ये सब जो आज हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी का अचेतन हिस्सा है, ये मेसोपोटामिया वासियों से ही हमें मिला है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इतनी चीज़ें जो अभी भी चल रही है उस टाइम पर दे देना बहुत बड़ी बात थी, और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसीलिए, ठीक है। The division of the year into twelve months accordingly to the revolution of the moon around the earth, the division of the month into four weeks, the day into twenty four hours and the hour in into sixty minutes. All that we take for granted in our daily life, daily lives has come to us from the Mesopotamians. इतनी बड़ी देन मेसोपोटामिया वासियों की ही है, ठीक है। अगली देखते हैं अपन कि जब कभी सूर्य और चंद्र ग्रहण होते थे तो वर्ष, मास और दिन के अनुसार उनके घटित होने का हिसाब रखा जाता था, है कि नहीं।
यानी कि whenever solar and lunar eclipse eclipses were observed, their occurrence was noted accordingly to year, month and day. So to there were records about the uh, observed positions of stars and constellations in the night sky. इस प्रकार रात को आकाश में तारों और तारामंडल की स्थिति पर बराबर नज़र रखते हुए उनका हिसाब रखा जाता था, जो आज भी फेमस है। सोचो ये चीज़ें सारी चंद्र ग्रहण होना, सूर्य ग्रहण वाली बातें आज भी चलती है। ये ट्वेंटी फोर आवर्स का दिन, साठ मिनट गए घंटे में, ये सारी बातें वही जो आज भी चलती है। इतनी बड़ी देन मेसोपोटामिया की इस पूरे संसार को है, इस पूरे वर्ल्ड को है, जो बहुत बड़ी बात है। अगला कि मेसोपोटामिया में सर्वप्रथम लेखन कला का जन्म हुआ, ये भी उन, उनकी देन है, ठीक है। The first art of writing was born in Mesopotamia. Mesopotamia के लोग हैं ना, वो मिट्टी की पट्टिकाओं पर लिखा करते थे। The people of Mesopotamia use to write in clay tablets, ठीक है। और फिर अपन बात करें उनकी लिपि, तो लिपि थी क्यूनिफॉर्म, मतलब कीलाकार थी, वो भी बड़ी बात है, है ना। यानी his script was called cuneiform या फिर कीलाकार, ठीक है। ये सब लिख सकते हो चाहो तो, वैसे क्यूनिफॉर्म लिख देना। और फिर एक बात और लिखती है, इन्होंने बहुत बड़ा पुस्तकालय, एक लाइब्रेरी दी थी उस टाइम में, यानी कि जो वो असुर बनीपाल, जो असीरियाई शासक था, मतलब असीरिया का ये राजा था, इसने एक पुस्तकालय बनवाया था, एक लाइब्रेरी बनवाई थी। उसमें कुल मिला के दस हज़ार मूल काव्य थे और लगभग तीस हज़ार पट्टिकाएँ थी। अलग से क्वेश्चन आएगा, फिर सुन लेना, अंडरलाइन कर लेना कि जो असुर बनीपाल जो राजा था, उसने जो पुस्तकालय जो लाइब्रेरी बनवाई थी उसमें कितने तो मूल काव्य थे, ठीक है, यानी कितने टैबलेट्स थी और कितनी पट्टिकाएँ थी, ठीक है, ये आपको पूछेगा वो, तो ध्यान रखना दोनों का आंसर दस हज़ार तो मूल ग्रंथ थे, सॉरी वो मूल ग्रंथ है, मूल काव्य नहीं है, मूल ग्रंथ है। दस हज़ार तो मूल ग्रंथ है और तीस हज़ार वो आपके टेबलेट्स थी, मतलब पट्टिकाएँ थी, याद रख लेना। तो ये भी ध्यान रखना, असुर बनीपाल जो कि रूलर है, पूरा ठीक कर लेना, स्पेलिंग कभी कभी मिस्टेक रह गई है कि रूलर्स ऑफ असीरिया। तो library had a total of some हज़ार टेक्स्ट, हज़ार तो मूल ग्रंथ थे और amounting to about thirty thousand tablets, ठीक है, ये ध्यान रखना। और ग्रुप्ड अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, जिन्हें विषय अनुसार वर्गीकृत भी किया गया था। ये और सब अलग डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट के होते थे ना, तो उनको सबको अलग अलग विषयों में बांटा भी गया था। और एक तो कुमार के चाक वाली बात तो मैंने बताई थी, बहुत ही शानदार, ये भी उसी टाइम की देन है। तो कुमार के चाक का प्रयोग मेसोपोटामिया के लोगों ने संभवतः सबसे पहले किया। The potter's wheel was probably the first to be used by the Mesopotamia. और सीधी सी बात है, जो नगरों का या शहरों की जो शुरुआत हुई थी वही वहीं से हुई थी संभवतः। तो नगर राज्यों की स्थापना संभवतः मेसोपोटामिया में सर्वप्रथम हुई थी। City states were probably first establish in Mesopotamia. तो इस प्रकार मेसोपोटामिया की विश्व को देन से ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में बहुत उन्नति हुई है। Thus the legacy of Mesopotamia to the world led to advancement in the field of knowledge science, ठीक है।
इस तरीके से बहुत ही मेसोपोटामिया की देन है। और भी आपको अगर याद आता हो कुछ मेसोपोटामिया के बारे में तो इसी आंसर में आप एड ऑन कर सकते हो, ठीक है, ओके। अब देखो question number 44, who was Nabonidus, ठीक है, what did he contribute to the salvation of the Babylonian temples, explain. Nabonidus कौन था, उसने बेबीलोन के मंदिर के उद्धार के लिए क्या योगदान दिया, स्पष्ट कीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट। तो Nabonidus was the last ruler of independent Babylon, ठीक है, यानी कि नेबोनिडस स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक था। हो गया वन मार्क्स का क्वेश्चन तैयार। पूछा जाएगा बेबीलोन का अंतिम स्वतंत्र शासक का नाम बताइए, ठीक है, तो वो कौन होगा, last ruler of independent Babylon, answer होगा नेबोनिडस, ध्यान रखना, ठीक है, अंडरलाइन कर लो वन मार्क्स के लिए। उसने क्या लिखा, उसने लिखा है कि उर के नगर देवता ने उसे सपने में दर्शन दिए और उसे सुदूर दक्षिण के उस पुरातन नगर का कार्यभार संभालने के लिए एक महिला पुरोहित को नियुक्त करने का आदेश दिया। ऐसा ये कहता है कि उसको ऐसा सपना आया, ऐसा लिखता है। He writes that the god of Ur came to him in a dream, सपने में आए, and ordered him to appoint a priest to take charge of the cult in that ancient town in the, uh, in the deep south. ठीक है, ठीक है, ये तो सीधी सीधी स्टोरी आपको इजीली याद हो जाएगी। उसके बाद क्या इसके सपने में आते हैं आगे देखते हैं। फिर उसने लिखा कि चूँकि बहुत लंबे समय से उच्च, अ, महिला पुरोहित का प्रतिष्ठान भुला दिया गया था, तो उसके विशिष्ट लक्षणों को कहीं नहीं बताया गया है। मैंने दिन पर दिन उसके बारे में सोचा। ठीक है, he writes because for a very long time the office of high priest had been forgotten, मतलब इसको महिला का जो पहले पहले महिला पुरोहित हुआ करती थी तो उसको भुला दिया गया है। तो इसने कहा कि मैं बार बार वापस इसको याद करता और याद दिलाता। तो ही, ही हर कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स never indicate I bethought myself day after day, ऐसा ये कहता है। ठीक है, और फिर आगे क्या कहता है कि वह आगे कहता है कि उसे एक बहुत पुराने राजा का पटलेख मिला था, जिस पे लिखा होता है ना, जैसे कुछ लिखा हो शिलालेख टाइप मिला, और उस पर उसने महिला पुरोहित की आकृति अंकित देखी थी, उस महिला पुरोहित की। तो देखो ध्यान से समझना, यहाँ से एक चीज़ निकलेगी। He says he found the stele of a very early king and saw on that, uh, on that stele the, uh, covered image of the priest. तो उसको जब वो देखता है ना महिला पुरोहित की, जिस उसको जो शिलालेख या पटलेख मिला था, उस पर जो महिला पुरोहित की आकृति भी बनी हुई थी जो लोगों ने भुला दी थी, लेकिन इसने कहा कि नहीं ऐसा होना चाहिए कि राजा की जगह महिला पुरोहित भी हो। तो, तो इसको उस आकृति को जब देखा तो उसने उसके आभूषणों और वेशभूषा को ध्यानपूर्वक देखा कि observe the clothing and jewellery that was depicted, जो उसने मतलब पहन रखी थी ना उसकी उस आकृति बनी हुई थी, तो उसको बड़े ध्यान से ऑर्नामेंट वगैरह उसके जो भी थे आभूषण वगैरह तो उनको देखे।
फिर क्या करा, फिर उसने अपनी पुत्री को वैसी ही वेश वेशभूषा से सुसज्जित कर महिला पुरोहित के रूप में प्रतिष्ठित किया। मतलब अपनी बेटी को वैसा का वैसा बिल्कुल बना के और महिला पुरोहित के रूप में अपनी बेटी को बिठा दिया, ऐसा मान लो, ठीक है, राजा बना दिया। तो मतलब ये एक बड़ी बात थी इसकी, ठीक है, क्योंकि इन सब लोगों ने भुला दिया था महिलाओं को पुरोहित बनाना, लेकिन इसने वापस बनाया अपनी बेटी को सेम टू सेम ड्रेस पहना के। यानी this is how he was able to dress his daughter for her consecration as priest, ठीक है, ये करा। उसके बाद में क्या करा, एक अन्य अवसर पर एक बात और ये कहता है कि एक अन्य अवसर पर नेबोनिडस के आदमी उसके पास एक टूटी हुई मूर्ति लेकर आए थे, ठीक है, जिस पर अक्कद के राजा सारगोन का नाम खुदा था। यानी on another occasion Nabonidus man brought to him a broken statue inscribed with the name of Sargon, उसका नाम था किंग ऑफ अक्कद, ठीक है, अक्कद का नाम का राजा नाम मतलब उसका उस पर लिखा था, जबकि मूर्ति कैसी थी, मूर्ति टूटी हुई थी और लोग लेके आए। अब ये क्या करेगा, सीधी सी बात, अक्कद का राजा सारगोन का राजा जो था अक्कद था, वो वेरी फेमस राजा था, हर कोई इसके बारे में जानता है। तो ये भी सोचेगा इतना बड़ा राजा था, इसकी मूर्ति खंडित, टूटी हुई खंडित है, इसकी तो ऐसे तो नहीं होनी चाहिए, मेरे को इसकी रिपेयरिंग करानी चाहिए। तो फिर ये क्या करेगा, उसकी रिपेयरिंग करवाएगा। तो वही बात वो लिखता है कि देवताओं के प्रति भक्ति और राजा के प्रति निष्ठा के कारण मैंने कुशल शिल्पियों को बुलाया। कुशल शिल्पियों का मतलब जो अच्छे मूर्तिकार हैं, स्कल्पचर हैं, जो इसके बारे में जानते हैं, उनको मैंने बुलाया और उसका खंडित सिर था ना जो मूर्ति का, उसको मैंने वापस ठीक करवा दिया, बनवा दिया, ठीक है। यानी कि because of my, he writes, because of my reverence for the gods and respect for kingship, I summoned skilled craftsman and replaced the head. मैंने स्क्रिप्ट मतलब बहुत जो क्राफ्ट्समैन को बुलाया, स्किल्ड जो जानते हो, उसके बहुत बड़े जानकार हो, उनको बुलाया और उस मूर्ति को बिल्कुल वापस टकाटक करवा के मैंने उसको वापस लगवाया। तो ये भी मैंने बहुत अच्छा किया। और वैसे भी ये इस, इसकी अच्छी बात है, इससे क्या होगा कि एक राजा की जो वैल्यू है और ज़्यादा बढ़ जाती है कि उसने पुरानी संस्कृति को बचाए रखा, भले ही चाहे इसकी बातें चाहे मनगढ़ंत हो कि इसका सपना आया था, ड्रीम वगैरह, लेकिन जो उसने बातें काम किया है वो वाकई मतलब प्रशंसनीय है, वो मतलब प्रशंसा के लायक है। इस तरीके से क्वेश्चन क्या था कि जो नेबोनिडस है उसका कंट्रीब्यूशन क्या था, तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि दो तीन बातें जितनी भी चाहिए उसने अपने बेटी को बिठाया, तो इसमें बहुत बड़ी बात है, महिला सशक्तिकरण की नज़र आता है और महिलाओं महिला भी राजा बन सकती है, बातें भी इससे सीखने को मिलती है। और पिछले पुराने राजा महाराजाओं का रिस्पेक्ट करना भी इससे सीखने को मिलता है। ऐसा नहीं कि वो पहले के राजा थे तो अपन उसका मान सम्मान भूल जाएँ, वो भी इसके सीखने को मिलता है। मूर्ति के क्षेत्र में भी उन्होंने बहुत ज़्यादा काम करवाया, ये सब बातें अपन इसके अंदर लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखते हैं अपन नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन।
फोर्टी फाइव, पैंतालीसवां कि जिगुरात से आप क्या समझते हैं? What do you understand by ziggurat? या फिर इंग्लिश में दो नाम है इसके, जिगुरात भी है और स्टेप्ड टावर भी है, ठीक है। तो मैंने इसका आंसर बहुत डीपली लिखा है कि जिगुरात का पहले आपको मीनिंग आना चाहिए, ठीक है। तो जिगुरात का अर्थ होता है ऊंचा बनना, ठीक है, यानी कि ziggurat means the become high, मतलब ऊंचा बनना, हाइट, हाइट ज़्यादा होना, वो है जिगुरात का एक शब्द का मीनिंग। एक्चुअल में जिगुरात क्या है वो नीचे लिखा हुआ है कि मेसोपोटामिया में विशाल मंदिर जो सीढ़ीदार पिरामिड के आकार के होते थे ना, उन्हें जिगुरात, जिगुरात कहा जाता था, ठीक है। In Mesopotamia huge temples that were in the shape of a stepped pyramid were called ziggurat, ठीक है, उनको जिगुरात कहा जाता था। इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा मेहनत इस चैप्टर में मेरे को लगी है। डीपली आपको नोट्स मिल गए हैं, लाइन टू लाइन, जहाँ भी लाइन पढ़ी पहले पूरे चैप्टर के एक लाइन अंडरलाइन कर करके पढ़ पढ़ के क्वेश्चन बनाए हैं। एक से बड़े एक क्वेश्चन है, बहुत ही डीपली मेहनत आपको करनी है, इसके बाहर कुछ नहीं जाएगा इतना है, क्योंकि जितना डीपली क्वेश्चन बन सकते थे बना दिए हैं। बस आपको इनको रिवाइज करना है। एमसीक्यूज़ वाला वीडियो अपलोड है पहले से, एक बार फिर से उसका रिटेस्ट देना है मेरी बात मानते हुए, और फिर आपको एक टेस्ट और देना है जो रिटर्न होगा, उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे बहुत टॉप लेवल के इस चैप्टर के। उसके बाद में दुनिया का कोई सा भी क्वेश्चन आपके नोट से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने ये पूरा चैप्टर मेरे साथ के साथ अभी का भी उतारा होगा और कंप्लीट नोट्स आपके बन गए होंगे, ठीक है। इस तरीके से अपना सेकंड चैप्टर कंप्लीट होता है, ठीक है, ओके।